नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सारे बच्चे बहुत अच्छे होंगे, बहुत प्यारे होंगे। मैं सुशांत शर्मा आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ आपके अपने प्लेटफॉर्म पर। तो प्यारे बच्चों, आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। आज का टॉपिक रहेगा हमारा आपका प्लांट मॉर्फोलॉजी, आप प्लांट फिजियोलॉजी। प्लांट में हम क्या करने वाले हैं पहले आप देख लेते हैं कि जो प्लांट सेल्स होती है आपका, जब मैं बात करता हूँ प्लांट सेल्स की, तो लास्ट क्लास में आपने देखा है कि जो प्लांट सेल्स हैं, प्लांट सेल्स में कौन-कौन सी स्ट्रक्चर पाई जाती हैं। जल्दी से बताएं आप कौन-कौन सी स्ट्रक्चर पाई जाएंगी प्लांट सेल्स में। तो हमारे पास होता है सेल मेम्ब्रेन, हमारे पास सेल मेम्ब्रेन होगा आपका, जो एनिमल्स और प्लांट सेल्स दोनों में पाया जाएगा आपका, जिसको बोलते हैं कोशिका झिल्ली। याद है आपको कोशिका झिल्ली? हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में कि प्लांट सेल्स में एक आउटर कवरिंग होती है, और जो ये आउटर कवरिंग होती है आपका, ये जो आउटर कवरिंग होती है प्यारे बच्चों आपका, इस आउटर कवरिंग को क्या बोलते हैं? Cell wall. इस आउटर कवरिंग को सेल वॉल कहते हैं आपका। सेल वॉल क्या होगा प्यारे बच्चों? कोशिका भित्ति। सेल वॉल क्या होगा? कोशिका भित्ति होगा। आउटर कवरिंग को सेल वॉल कहते हैं, सेल वॉल को क्या बोलते हैं? कोशिका भित्ति। याद रखेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर होगा न्यूक्लियस। ये हमारे पास न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस आपने पढ़ा है, ये हमारे पास न्यूक्लियस होगा। न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा? जेनेटिक मटेरियल होगा, जिसको बोलेंगे क्रोमेटिन। याद है नहीं है आपको? आप जानते हैं न्यूक्लियस की जो आउटर मेम्ब्रेन होती है थोड़ी फोल्डेड हो जाती है, और जब ये फोल्डेड हो जाती है तो प्यारे बच्चों इसको बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसको हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इतनी बात आपने पढ़ा था सारे बच्चों ने। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाहर क्या होगा आपका? इसको बोलते हैं गोल्जी बॉडी। क्या बोलते हैं इसको? गोल्जी बॉडी कहेंगे, गोल्जी बॉडी इसको कहेंगे प्यारे बच्चों आपका गोल्जी बॉडी। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाहर क्या होगा? गोल्जी बॉडी होती है, इसको बोलते हैं आपका गोल्जी बॉडी। ठीक है, ये सारी की सारी स्ट्रक्चर आपने पढ़ी होगी। बहुत बहुत स्वागत है सभी बच्चों का। हाँ, good morning, good morning, good morning, जय हिंद, बहुत बहुत स्वागत है आपका, जय माता दी। आ जाइएगा सारे बच्चे, सारे बच्चे यहाँ पर आ जाइएगा। तो प्यारे बच्चों एक स्ट्रक्चर पाई जाती है प्लांट सेल्स में, जो केवल प्लांट सेल्स में पाई जाती है, जिसको बोलते हैं हम प्लास्टिड, जिसको हम प्लास्टिड कहेंगे। क्या बोलेंगे आपका? प्लास्टिड। ये प्लास्टिड होता है, प्लास्टिड। प्लास्टिड क्या होगा? लवक, हमने पढ़ा था लवक के बारे में। और लवक में क्या होगा प्यारे बच्चों? थैलाकॉइड्स होती हैं, और थैलाकॉइड्स ऊपर नीचे अरेंज होकर क्या बनाती हैं? ग्रेना। किसका निर्माण करेंगे? ग्रेना का निर्माण करेंगी। और यहाँ बड़े आकार की क्या होती है? बैकवॉल होती है। बड़े आकार की क्या होती है? बैकवॉल। ये बैकवॉल होती है आपका, जिनको बोलते हैं रिक्तिका। क्या बोलते हैं आपका? रिक्तिका। तो ये स्ट्रक्चर आपने देखी थी प्लांट सेल्स। अब हम बात कर रहे हैं आपका प्लांट की। तो प्लांट्स की जब हम बात करते हैं तो आपको पता है कि प्लांट का मेन काम क्या होता है, प्लांट का मुख्य कार्य क्या होता है, जीवन जीने के लिए प्लांट को क्या करना पड़ेगा? तो प्लांट को करना पड़ेगा प्यारे बच्चों फोटोसिंथेसिस। और फोटोसिंथेसिस करने के लिए उसको किसकी रिक्वायरमेंट होगी? लाइट की। तो लाइट का सोर्स क्या है आपका? सन है। हर किसी प्लांट को अवेलेबल है, जो भी इस धरती पर है, जो भी इकोसिस्टम इस धरती पर है, उसका सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होगा? सन होता है। दूसरा किसकी रिक्वायरमेंट होगी? रिक्वायरमेंट होगी प्यारे बच्चों पानी की, और मिनरल्स की रिक्वायरमेंट होती है प्लांट को जीवित रहने के लिए। तो पानी और मिनरल्स कैसे प्लांट के पास पहुंचता है पहले हम उसको देख लेते हैं। ठीक है, हाँ, तबीयत वगैरह सब बढ़िया है आपका? बहुत बहुत बढ़िया। हाँ सर, बहुत फुल आ, बहुत फुल टीच करते हैं सर, मजा आ जाता है। अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। अब यहाँ पर आ जाओ सारे के सारे बच्चे, यहाँ पर आ जाओ सारे के सारे बच्चे, यहाँ पर आ जाओ। आप जानते हैं प्यारे बच्चों, जब हम पौधे को देखते हैं, मान लीजिएगा आपसे मम्मी ने कहा कि जब पौधे को पानी दे के आ, तो आपके पास एक पौधा है, आपके पास एक प्लांट है, आपको मम्मी ने कहा कि जब बेटा पौधे को पानी देकर आ, तो आप कैसे पानी देकर आएँगे पौधे को? आप कैसे पानी देकर आएँगे पौधे को? पौधे को पानी कैसे देकर आते हैं? तो प्यारे बच्चों मान लीजिएगा आपके पास ये पौधा है, आप पौधे को पानी देने जा रहे हैं, आपके हाथ में बकेट है, बाल्टी है, बाल्टी लेकर पौधे के पास जाते हैं, क्या आप पौधे को पकड़ते हैं, उखाड़ते हैं, चल पी पानी? क्या आप ऐसे पानी पिलाते हैं पौधे को? यस नो नहीं। क्या आप ऐसे पानी पिलाते हैं कि आप पौधे के पास जाते हैं और पौधे से कहते हैं चे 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 चे, ऐसे करते हैं? नहीं सर। आप क्या करेंगे, आप सिंपली पौधे के पास जाते हैं और पौधे के पास जाने के बाद आप बाल्टी से पानी कहाँ डाल देते हैं? आपका रूट के पास, रूट के पास पानी डाल देते हैं और ये पानी क्या होगा आपका, जो सॉइल पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में इकट्ठा हो जाता है। तो water present between the soil particle, water present between the soil particle, इसको क्या बोलते हैं आपका? कैपिलरी वाटर। इसको कैपिलरी वाटर कहा जाता है प्यारो कैपिलरी वाटर। तो आपसे पूछेगा पौधा कौन से पानी को एब्जॉर्ब करता है? कैपिलरी वाटर को एब्जॉर्ब करेगा। इसको हिंदी में बोलेंगे केस नली द्रव। क्या बोलेंगे? केस नली द्रव को अवशोषित करता है, ठीक है। अब जब ये केस नली द्रव को थोड़ा मैं जूम करके देखता हूँ, प्लांट की रूट को थोड़ा जूम करके देखता हूँ, तो मैं देखता हूँ प्यारो जो प्लांट की रूट होती है थोड़े ब्राउन कलर की होती है, याद रखेंगे। तो यहाँ पर मैं ब्राउन नहीं बना रहा हूँ, ग्रीन बना दी मैंने, कोई दिक्कत नहीं है। तो प्यारो जब मैं रूट रीजन को देखता हूँ तो रूट रीजन में क्या होंगे आपका डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। यहाँ पर होता है zone of cell maturation, zone of cell maturation होता है आपका, परिपक्व वाला हिस्सा होता है जोन ऑफ सेल मैचुरेशन। और इस जोन ऑफ सेल मैचुरेशन में क्या निकलते हैं प्यारो? रूट हेयर्स। यहाँ पर रूट हेयर्स निकलते हैं, रूट हेयर्स मूल रेशे निकलते हैं। क्या निकलते हैं आपका? रूट हेयर्स। तो ये इस हिस्से में निकलते हैं रूट हेयर्स, रूट हेयर्स निकलते हैं, मूल रेशे निकलते हैं आपका रूट हेयर्स। अब इन रूट हेयर से जाकर कौन बाइंड कर जाता है प्यारो? पानी बाइंड कर जाता है। कौन सा पानी? कैपिलरी वाटर बाइंड कर जाएगा। और यहाँ पर एक प्रोसेस होती है ऑस्मोसिस, यहाँ पर एक प्रोसेस होती है ऑस्मोसिस की, और इस ऑस्मोसिस की प्रोसेस द्वारा पानी कहाँ पहुँच जाएगा? जाइलम टिश्यू में। कहाँ पहुँच जाएगा? जाइलम टिश्यू में। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछता है कि पौधे में पानी को ले जाने का काम कौन करेगा? तो पौधे में पानी को ले जाने का काम कौन करते हैं? टिश्यू होते हैं जिनको बोलते हैं जाइलम टिश्यू। क्या बोलते हैं आपका? जाइलम टिश्यू बोलते हैं, जाइलम टिश्यू, जाइलम उत्तक। इन टिश्यू को क्या बोलते हैं? जाइलम उत्तक कहते हैं हम। क्या कहेंगे? जाइलम उत्तक। और ये जो जाइलम उत्तक होते हैं प्यारो, इनके द्वारा क्या मूव करता है पौधे में? वाटर प्लस क्या मूव करेगा? मिनरल्स। पानी और मिनरल्स मूव करेगा, मतलब जल और खनिज इनके माध्यम से क्या करता है? ऊपर की ओर जाता है। जल और खनिज इनके माध्यम से ऊपर की ओर जाता है। तो प्यारो ये जो प्रोसेस है इसको बोलते हैं एसेंट ऑफ सैप। क्या बोलते हैं आपका? एसेंट ऑफ सैप। याद रखेंगे आपका। हाँ, याद रखेंगे इतनी बात को सारे के सारे बच्चे, यस नो। तो प्याचो आप देख रहे हैं कि हमारे पास क्या है, हमारे पास एक पौधा है, पौधे को हमने केशनली द्रव दिया। केशनली द्रव को जब हम देख रहे हैं प्यारे बच्चों, तो केशनली द्रव को हम देखते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, आपका जो पौधा पानी एब्जॉर्ब करता है वो किसकी सहायता से करता है, रूट हेयर्स की सहायता से करेगा। रूट हेयर्स को बोलते हैं मूल रेशे। क्या बोलते हैं आपका, मूल रेशे कहते हैं, मूल रेशे। और प्यारे बच्चों ये मूल रेशे किस प्रोसेस द्वारा, आपका परासरण की प्रोसेस द्वारा पानी को एब्जॉर्ब करेंगे। और ये मूल रेशे किस भाग में होते हैं, किस भाग में होते हैं रूट के, ये परिपक्व वाले हिस्से में होते हैं। किसमें होते हैं, परिपक्व वाला हिस्सा। ये कौन सा हिस्सा होता है, परिपक्व वाला हिस्सा होता है, जहाँ पर ये रूट हेयर्स पाए जाते हैं। और ये रूट हेयर्स जो पाए जाते हैं परिपक्व वाले हिस्से में, ये पानी को एब्जॉर्ब करते हैं। किस क्रिया द्वारा, परासरण की क्रिया द्वारा आपका ये एब्जॉर्ब करते हैं। तो हिंदी की ज्यादा दिक्कत ना माने आप, क्योंकि जो आपकी थ्योरी लिखी हुई है वो सारी की सारी हिंदी में लिखी हुई है, चिंता ना करें आप। तो मृदा कणों के बीच उपस्थित जल को केशनली द्रव कहते हैं, जो मैंने अभी बताया आपको। पौधा केशनली द्रव को मूल रेशों की सहायता से परासरण की क्रिया द्वारा क्या करता है आपका, अवशोषित करता है। तो यही बात मैंने आपको बताई है वहाँ पर, ठीक है, ये बात लिखी हुई है। तो हिंदी हिंदी पे ज्यादा जोर ना डालें आप। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हिंदी में बताओ, हिंदी में बताओ, तो हिंदी मैं यूज करता हूँ, प्रॉपर हिंदी यूज करता हूँ, तो आप ज्यादा टेंशन ना लें, है ना। आप कॉन्सेप्ट को समझे, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो हिंदी उर्दू इसकी कोई दिक्कत नहीं रहती है। अब आप एक बात को मान के चलेंगे कि हिंदी हिंदी, क्योंकि मेरी स्पीड तेज है, स्पीड नॉर्मल स्पीड नहीं है, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि मैक्सिमम आपका चीजें कवर हो जाएँ, मैक्सिमम कवर हो जाएँगे तो ठीक रहेगा, है ना। अगर आप कहेंगे कि सर हिंदी में ही पढ़ाओ आपका, तो मैं आराम से आपको हिंदी में ही पढ़ा देता हूँ, ठीक है। फिर कुछ ज्यादा कवर करने का मेरा कोई मतलब नहीं रहेगा, तो मेरा काम रहेगा टाइम पूरा करना अपना, ठीक है। मुझे 20-25 घंटे जो पढ़ाना है वो मैं आपको पढ़ा के चला जाऊँगा, ठीक है। हाँ, तो आप मुझे सिखा रहे हैं इसलिए मैं आपको बता देता हूँ, जब आप सिखा रहे हैं तो मैं आपको फिर बता देता हूँ, सिखाओ मुझे तो मैं आपको, क्योंकि आप बड़े हैं, आप सम्मान्य हैं, इसलिए मैं आपको कुछ नहीं बोलूंगा। तो ये हमारे पास एक पेड़ है, एक पौधा है हमारे पास। तो आपसे पूछेगा पौधा कौन से पानी को अवशोषित करता है, तो याद रखें केश नली द्रव को अवशोषित करता है, केश नली द्रव को अवशोषित करेगा। अब जो केश नली द्रव होगा वो कैसे जाएगा पौधे की रूट के पास? जो रूट होती है, जब हम इसको जूम करके देखते हैं तो रूट में क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट भाग होते हैं आपका। इसमें एक भाग होता है परिपक्व वाला हिस्सा, ये परिपक्व वाला हिस्सा होता है, परिपक्व वाला हिस्सा। और ये जो परिपक्व वाला हिस्सा होता है इसमें, इसमें क्या पाए जाते हैं, इसमें मूल रेशे पाए जाते हैं, इसमें मूल रेशे पाए जाते हैं, मूल रेशे।
यहाँ पर होते हैं मूल रेशे, ये मूल रेशे पाए जाएँगे, परिपक्व वाला हिस्सा होगा, मूल रेशे पाए जाएँगे। और ये जो परिपक्व वाला हिस्सा होता है, इससे जो ये केस नली द्रव है, जो केस नली द्रव है वो क्या हो जाएगा, वो यहाँ पर अटैच हो जाता है। और यहाँ पर एक प्रोसेस होती है जिसका नाम होता है परासरण। परासरण की क्रिया द्वारा ये पानी कहाँ चला जाएगा आपका, ये पानी कहाँ चला जाता है, जाइलम उत्तक में। कहाँ चला जाएगा, जाइलम उत्तक में। तो हम याद रखेंगे पौधा, पौधा जो पानी को एब्जॉर्ब करता है, जो पानी को अवशोषित करता है, जो खनिज को अवशोषित करता है, वो किसके माध्यम से ऊपर जाता है, तो वो जाइलम उत्तक के माध्यम से ऊपर जाता है, जाइलम उत्तक के माध्यम से ऊपर जाता है, जाइलम टिश्यू के माध्यम से ऊपर जाता है। और ये जाइलम टिश्यू जो है आप, ये किसको लेकर जाते हैं ऊपर, ये लेके जाते हैं प्यारे बच्चे जल एवं खनिज को। तो जल एवं खनिज कहाँ पहुँच जाता है, अब कहाँ पहुँच जाएगा आपका, लीव्स में। इतनी बात समझ में आती है? हाँ, यस, ठीक है, बढ़े आगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अब देखो यहाँ पर, देखो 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 देखो, अब ये जो पानी ऊपर जाता है, जड़ों से पत्तियों तक जो जल का स्थानांतरण होता है उसको रसारोहण कहते हैं। क्या कहते हैं? रसारोहण। यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछता है, यहाँ से एक ही क्वेश्चन पूछता है कि जो रसारोहण की क्रिया होती है वो किसके माध्यम से होती है, तो बस आपको याद रखना है जाइलम के माध्यम से होती है। किसके माध्यम से? जाइलम। जाइलम उत्तक के माध्यम से, जाइलम उत्तकों के माध्यम से क्या होगा, रसारोहण की क्रिया होती है। रसारोहण में क्या ट्रांसफर होता है, पौधे की रूट से पानी ट्रांसफर होगा आपका, और क्या ट्रांसफर होगा, transfer of water and minerals, minerals transfer होते हैं, मिनरल्स, ठीक है। जल एवं खनिज ट्रांसफर होंगे, जल एवं खनिज, जल एवं खनिज ट्रांसफर होंगे आपका, जल एवं खनिज। तो इस बात को याद रखेंगे सारे के सारे बच्चे। अब आपसे पूछा गया, साइंटिस्ट ने कहा कि भाई ठीक है, पानी रूट से कहाँ जा रहा है, पत्तियों में जा रहा है, लेकिन कैसे प्रूफ करोगे, कौन सा फोर्स काम कर रहा है जिसके माध्यम से पानी रूट में, रूट से कहाँ जाता है आपका, लीव्स में जाता है। तो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था प्रिस्टले। क्या नाम था आपका, प्रिस्टले। उन्होंने एक थ्योरम दिया जिसका नाम था आपका मूल दाब, मूल दाब सिद्धांत, रूट प्रेशर थ्योरी। इन्होंने कहा कि जो रूट होती है, इन्होंने कहा कि जो पौधा होता है, पौधे की जो रूट होती है, पौधे की जो रूट होती है, इन्होंने कहा कि जो पौधे की रूट होती है उस रूट के पास क्या इकट्ठा हो जाता है, उस रूट के पास क्या इकट्ठा हो जाता है, पानी इकट्ठा हो जाता है, जल इकट्ठा हो जाएगा, यहाँ पर जल इकट्ठा हो जाता है। और ये जल जब इकट्ठा हो जाएगा तो ये ऊपर की ओर एक दाब लगाता है, जिस दाब को क्या बोलते हैं, मूल दाब। क्या बोलते हैं, मूल दाब। तो ये मूल दाब उत्पन्न करेगा और मूल दाब के माध्यम से पानी को कहाँ भेजेगा, ऊपर की ओर।
जैसे आपने देखा होगा water accumulated in the roots and develop an upward pressure which is called root pressure. जड़ों में जल एकत्रित होकर ऊपर की ओर एक दाब लगाता है, जिस दाब को क्या बोलते हैं, मूल दाब। तो पानी क्या करेगा, जड़ों में इकट्ठा हो जाएगा और ऊपर की ओर एक दाब लगाता है। आपने देखा होगा जब कहीं पर भीड़ इकट्ठी हो जाती है तो आपने देखा होगा फिर वो कोई ना कोई प्रेशर लगाती है, कोई ना कोई तोड़फोड़ करती है या कुछ ना कुछ आंदोलन करती है। तो ये चाहे वो पानी का नेचर है, ह्यूमन का नेचर हो, दोनों का एक जैसा रहता है। भीड़ इकट्ठा होने का मतलब ही है कि वो किसी मंशा से इकट्ठी होती है और वो कुछ ना कुछ तोड़फोड़ या आगजनी या कुछ ना कुछ करती है। तो सबसे पहले पुलिस का काम क्या होगा, भीड़ को तितर बितर करना, क्योंकि जब तक भीड़ है, भीड़ हमेशा निगेटिव होती है, हमेशा निगेटिव चीजों को ही आगे बढ़ाएगी। अब ये मत समझना असत्य आंदोलन हो रहा है आपका, मतलब अहिंसा का आंदोलन हो रहा है। आजकल अहिंसा वगैरह के आंदोलन नहीं होते हैं, आजकल जो भी आंदोलन होंगे वो हिंसा को लेकर होते हैं, बस बाकी कुछ नहीं होगा। हिंसा हिंसा हिंसा। और ये राहुल गांधी वाली हिंसा नहीं है आपका, <laughs> कहीं राहुल गांधी वाली हिंसा सोच लो आप। तो ये सब चीजें रहती है आपका। ये प्रिस्टले ने दिया था आपका, प्रिस्टले, ये रूट प्रेशर थ्योरी दी थी प्रिस्टले ने, पूछा नहीं जाएगा कभी आपसे। प्रिस्टले, प्रिस्टले, प्रिस्टले का नाम काफी बार सुना होगा आपने, ठीक है। ऑक्सीजन के रिगार्डिंग भी प्रिस्टले का नाम सुना होगा, प्रिस्टले, पीएच मीटर में भी प्रिस्टले का नाम सुना होगा। अब आप ये बताइएगा, आप ये बताइएगा, जैसे आप पानी, पानी के पाइप को लगाया आपने टोटी में, पानी के पाइप को आपने टोटी में लगाया और टोटी को आप ऑन कर देते हैं, टोटी को आप ऑन कर दिया, पानी के पाइप को आपने टोटी में लगाया, टोटी को ऑन कर दिया, तो आप देखिएगा पाइप के अंदर प्रेशर कब ज्यादा होगा, जब टोटी खुली होगी पानी के पाइप का मुँह खुला होगा, जब टोटी खुली होगी पानी के पाइप का मुँह बंद होगा, जब टोटी बंद होगी पाइप के पानी का मुँह बंद होगा, जब टोटी क्या होगा आपका बंद होगी पाइप के पानी का पानी के पाइप का मुँह खुला होगा। तो कब होगा? जब भी आप गाड़ी वगैरह, बाइक वगैरह, साइकिल वगैरह साफ करते हैं और आप टंकी में पाइप लगा लेते हैं, तो प्याचो आप प्रेशर बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, पाइप के मुँह को बंद कर देते हैं और फिर थोड़ा थोड़ा पाइप के मुँह को खोलते हैं। तो आप देखते हैं प्रेशर ज्यादा होता है और जो गाड़ी वगैरह या आपकी बाइक वगैरह होती है उसमें जो मिट्टी वगैरह होती है वो धुल जाती है। ऐसा होता है नहीं होता है, ठीक है। तो प्याचो आपसे पूछता है कि रेट ऑफ या रूट प्रेशर कब ज्यादा होगा, रूट प्रेशर कब ज्यादा होगा प्याचो, जब वाटर का एब्जॉर्प्शन ज्यादा होता है और ट्रांसपायरेशन क्या होगा, कम होगा। ट्रांसपायरेशन एक प्रोसेस होती है जिसके माध्यम से पत्तियाँ या पौधा अपने पानी का लॉस करता है, तो वो कम है, एब्जॉर्प्शन ज्यादा है, तो क्या होगा, रूट प्रेशर बढ़ जाएगा। जैसे आपने देखा होगा जब आप अभी अभी प्यारे बच्चे सावन का महीना गया है, शिवरात्रि गई है, शिवरात्रि पे आपने देखा होगा जब जल चढ़ाने के लिए जाते हैं शिवलिंग पे तो बहुत लंबी लंबी कतार होती है, बहुत लंबी लंबी लाइनें होती हैं। तो उसमें कोई भक्त ऐसा होता है मेरे जैसा जो शिवलिंग पर बहुत ज्यादा टाइम लगाता है, कहीं प्यारे बच्चों चावल अर्पित करता है, कहीं काले तिल अर्पित करता है, कहीं शहद अर्पित करता है, कहीं दही, कहीं दूध भगवान को अर्पित कर रहा है है ना? फिर क्या होगा, लाइन पीछे से ऐसे चलती रहती धीरे धीरे चलती रहती धीरे धीरे चलती रहती लेकिन आगे की लाइन रुक गई है। तो आप देखते हैं कि कुछ समय के बाद क्या होगा, लाइन में एक प्रेशर आता है पीछे से और लाइन टूट जाती है और उसमें से व्यक्ति क्या होगा इधर उधर हो जाते हैं। तो प्याचो प्रेशर कब आएगा लाइन में? जब आगे की लाइन रुक जाएगी और पीछे की लाइन लगातार चल रही है। मतलब पानी की टंकी की टोटी खुली हुई है और आगे का पाइप बंद है तो प्रेशर बढ़ेगा, कम होगा, बढ़ जाएगा। तो वही आपकी लाइन में रूल होता है, वही यहाँ रूल होता है, कुछ अलग रूल नहीं है। मेरे ख्याल से अब आप समझ गए होंगे। हाँ ना में जवाब दें, ठीक है? प्रेशर कम होने से वेलोसिटी बढ़ जाती है। ये बच्चा मुझे लग रहा है ये पढ़ रहा है बर्नौली थ्योरम। बर्नौली थ्योरम पे मत आओ, यहाँ पर आ जाओ जो पढ़ा रहा हूँ, है ना? यहाँ जाओ, यहाँ जाओ। अब देखो यहाँ पर सर, एक साइंटिस्ट है डिक्सन एंड जोली। प्याजो डिक्सन एंड जोली साइंटिस्ट थे, इन्होंने एक इन्होंने एक थ्योरी दी आपका ट्रांसपायरेशन पुल थ्योरी। इन्होंने कहा कि transpiration pull theory, transpiration pull theory में क्या होगा, आप जानते हैं एक फोर्स होता है कोहेसिव फोर्स, एक फोर्स होता है एडेसिव फोर्स। सारे बच्चे याद रखें कोहेसिव फोर्स क्या होता है, एडेसिव फोर्स क्या होता है, क्या आपको पता है? यस नो, अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो आगे आएगा। कोहेसिव फोर्स होता है प्यार जो एक ही सब्सटेंस के मॉलिक्यूल के बीच में काम करता है, जैसे पानी पानी के बीच में काम कर रहा है। एडेसिव फोर्स वो होता है जो प्यार अलग अलग सब्सटेंस के मॉलिक्यूल के बीच में काम कर रहा है, जैसे ग्लास और पानी के मॉलिक्यूल के बीच में क्या काम करता है, एडेसिव फोर्स, और पानी पानी के मॉलिक्यूल के बीच में क्या काम करता है, कोहेसिव फोर्स। क्या इतनी बात को समझ पाते हैं आप? हाँ ना में जवाब देंगे। अब देखो यहाँ पर ये जाइलम टिश्यू है, कौन सा टिश्यू है? जाइलम टिश्यू। ये जाइलम है और जाइलम के अंदर क्या होंगे, पानी के मॉलिक्यूल। पानी के मॉलिक्यूल आपस में जुड़े होते हैं किस फोर्स के द्वारा प्यार? कोहेसिव फोर्स के द्वारा। और ये कहते हैं, ये थ्योरी कहती है कि जो पानी के मॉलिक्यूल आपस में जुड़े हुए हैं, जब यहाँ से पानी का लॉस होगा ट्रांसपायरेशन के द्वारा, तो यहाँ पर एक पुल क्रिएट होता है, खिंचाव क्रिएट होता है। उस खिंचाव के द्वारा क्या होगा, पानी के मॉलिक्यूल जुड़े रहते हैं आपस में और ऊपर की ओर मूव करते रहते हैं और लॉस होते रहते हैं। तो ये थ्योरी प्याचो सबसे ज्यादा मान्य है, सबसे ज्यादा मानी जाती है। इसके भी कुछ अपवाद हैं, इसके भी कुछ अपवाद हैं, लेकिन अपवाद को हम नहीं देखते। हम मानते हैं कि सबसे मानी जाने वाली सिद्धांत कौन सा है, यही है। और इसमें कौन सा फोर्स मेन रोल प्ले करता है, आपका कोहेसिव फोर्स रेस्पॉन्सिबल होता है। और ये मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है, सबसे ज्यादा माने जाने वाला सिद्धांत यही है, जिसको क्या बोलते हैं, डिक्सन जोली थ्योरी या ट्रांसपायरेशन पुल थ्योरी। क्या इतनी बात समझ में आती है? बहुत बढ़िया। हाँ, सिमिलर सब्सटेंस के बीच में कौन सा फोर्स रहता है आपका, कोहेसिव। यहाँ देख लो ना, अगर समझ में नहीं आया तो यहाँ देख लो आप एक बार, यहाँ देख लो आप, ससंजक और असंजक बल। प्याचो ये मेरे पास क्या है आपका, ये मेरे पास ग्लास है, यहाँ पर क्या है आपका ग्लास, ये मेरे पास ग्लास है, और ये मेरे पास क्या है यहाँ पर, ये भी ग्लास है।
दोनों तरफ मेरे पास ग्लास ही ग्लास है, ये भी ग्लास है, ये भी ग्लास है, ठीक है। अब यहाँ ग्लास में क्या रखा हुआ है, यहाँ पर ग्लास में क्या रखा है, पानी रखा हुआ है। यहाँ पर ग्लास में क्या रखा हुआ है, पानी रखा हुआ है। यहाँ पर ग्लास में पानी रखा हुआ है। यहाँ पर ग्लास में क्या है आपका, पानी रखा हुआ है, पानी, ये ग्लास में पानी रखा हुआ है प्यारे बच्चों। अब आप जानते हैं पानी के मॉलिक्यूल, पानी के मॉलिक्यूल आपस में जुड़े हुए हैं। ये किस फोर्स के द्वारा जुड़े हुए हैं प्यारे बच्चों, कोहेसिव फोर्स। ये कोहेसिव फोर्स के द्वारा जुड़े हैं, कोहेसिव फोर्स, ससंजक बल। क्या होगा, ससंजक बल, ससंजक बल मतलब एक ही सब्सटेंस के मॉलिक्यूल के बीच में काम करेगा। अब यहाँ पर एक ग्लास और प्याजो पानी के बीच में जो फोर्स काम कर रहा है, इसको होते हैं एडहेसिव फोर्स। क्या होते हैं, एडहेसिव फोर्स। इसको एडहेसिव फोर्स कहते हैं। एडहेसिव फोर्स क्या होगा, आसंजक बल। क्या बोलते हैं इसको, आसंजक बल कहते हैं, आसंजक बल। तो एक होगा ससंजक बल, एक होगा आसंजक बल। मेरे ख्याल से समझ गए होंगे सारे के सारे बच्चे, ठीक है। बड़े आगे एक बार सीधे होकर बैठे, लंबी लंबी साँसें लें सारे के सारे बच्चे, बहुत बढ़िया। अब प्यार जो हमारे पास आता है ट्रांसपायरेशन। ट्रांसपायरेशन क्या होगा, कौन बच्चा बताएगा ट्रांसपायरेशन क्या होता है? आप देख रहे हैं प्यार एक प्रोसेस होती है ट्रांसपायरेशन पौधों में। ट्रांसपायरेशन के द्वारा पौधा क्या करता है, बाष्पोत्सर्जन। कौन सी प्रोसेस होती है, बाष्पोत्सर्जन की प्रोसेस होती है। और बाष्पोत्सर्जन की प्रोसेस द्वारा पौधा क्या करेगा, पौधा क्या करेगा, पौधा है हमारे पास, ये प्यारा सा पौधा है। याद रखेंगे पौधे का जीवन बड़ा कष्टमय होता है। सर क्यों कष्टमय होता है? क्योंकि एक कला से युक्त होता है। सर एक कला से युक्त मतलब क्या होता है, मतलब ये क्या होगा, स्थिर रहता है, एक ही जगह बना रहता है आपका जो पौधा होता है। और ये अपने आसपास क्या क्या नहीं देखता। अगर दिल्ली के पार्कों में कोई पौधा लगा हुआ है तो आपको पता है दिल्ली के पार्कों में क्या क्या हरकतें होती हैं, क्या क्या घटनाएँ होती हैं, क्या क्या कांड होते हैं दिल्ली के पार्कों में। और ये पौधा सब कुछ देखा रह, देखता रहता है आपका, खड़ा हुआ सब कुछ देख रहा है। और ये कहता है कि भगवान ये देखने से पहले मेरी आँखें बंद क्यों नहीं होगी। तो ये पौधा है प्यारे बच्चों, ये वही पौधा है दिल्ली के पार्कों का जो काफी परेशान है दिल्ली वाले लोगों की हरकतें देख देख कर, दिल्ली वाले लोगों की हरकतें देख देख कर। मतलब जो कार्य इनको घर पे करना चाहिए वो कार्य कहाँ कर रहे हैं आपका, पार्कों में कर रहे हैं। शर्म आने चाहिए दिल्ली वालों को, ठीक है। बड़े बदतमीज टाइप के लोग होते हैं दिल्ली वाले, बड़े बदतमीज टाइप के लोग होते हैं। हाँ, अब देखो ये प्याचो पौधा खड़ा हुआ है, एक पौधा खड़ा हुआ है आपका, कहाँ पर पौधा खड़ा हुआ है प्याचो आपका, दिल्ली के पार्क में। अब आप जानते हैं कि पानी कहाँ पहुँच गया है, पानी कहाँ पहुँच गया है, पानी पहुँच गया है आपका जाइलम टिश्यू के द्वारा। जाइलम टिश्यू के द्वारा पानी कहाँ पहुँच गया है, पानी पहुँच गया है प्याचो आपका लीव्स में। तो जाइलम टिश्यू किसका मूवमेंट कराता है, वाटर और मिनरल्स का मूवमेंट कराता है। बताइएगा बिहार में क्या, क्या बैन है? सर बिहार में बैन है दारू। क्या बैन है, दारू। तो प्याचो जाइलम टिश्यू है, जाइलम टिश्यू का एक दूसरा नाम भी होता है बुड, जिसको होते हैं दारू। क्या होते हैं, दारू, ठीक है। दो घुट पिला दे साकिया, बाकी मेरे पे मोड़ दे, ठीक है। तो ये वही दारू है प्याचो, वही दारू है जिसका बात आप कर रहे हैं, दारू, बुड, बुड को दारू बोलते हैं। कहीं वो वाली दारू मत भेज देना आपका। हाँ हाँ हाँ, यस यस। <clears throat> बहुत बढ़िया, याद रखेंगे आप। तुम्हें सारा पता है कहाँ कहाँ के पार्कों में पौधे परेशान हैं। काफी मुझे लग रहा है काफी काफी रिसर्च कर रखा है तुमने। अब ट्रांसपायरेशन में क्या होगा प्याजो, जैसे ही पौधा पौधा पौधे में पानी कहाँ पहुँच जाएगा, लीव्स में पहुँच जाएगा। पानी कहाँ पहुँच जाता है, लीव्स में। जो लीव्स होते हैं, लीव्स में क्या होंगे प्याजो, छोटे छोटे पोर्स होते हैं। लीव्स में क्या होंगे, छोटे छोटे पोर्स होते हैं, और इन पोर्स को क्या बोलते हैं प्याजो, स्टोमेटा बोलते हैं। इनको बोलते हैं रंध्र। क्या बोलेंगे, रंध्र बोलेंगे, स्टोमेटा बोलेंगे, रंध्र बोलेंगे। अब इन रंध्रों के द्वारा क्या होगा प्यारे बच्चे, इन रंध्रों के द्वारा क्या होगा, जो पानी, जो एब्जॉर्ब वाटर है वो जाएगा लीव्स के पास, और यहाँ पानी बाहर आएगा, और पानी क्या होगा यहाँ पर इवेपोरेट होगा। पानी यहाँ से क्या होगा, इवेपोरेट होगा। तो प्याजो ट्रांसपायरेशन क्या होता है, ट्रांसपायरेशन वो प्रोसेस है जिसमें अवशोषित जल पौधे के वायव्य भाग, वायव्य भाग जो हवा के कांटेक्ट में होते हैं, वायव्य भागों से वाष्प के रूप में, वेपर के रूप में बाहर निकलता है, उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, ट्रांसपायरेशन। क्या इतनी बात समझ में आ रही है आपका? बहुत, क्या इतनी बात समझ में आ रही है आपका? यस यस यस, बहुत बढ़िया। इतनी बात याद रखेंगे, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। तो याद रखेंगे बच्चों, ट्रांसपायरेशन में क्या हो रहा है आपका, जब सूर्य से की लाइट पड़ती है आपका, सूर्य की लाइट पड़ती है कहाँ पर, मैंने आपको होमवर्क भी दिया था विटामिन, है ना। अगला होमवर्क है सेल बायोलॉजी। क्या है आपका सेल बायोलॉजी? सेल बायोलॉजी में माइटोकॉन्ड्रिया, क्या है आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी बॉडी। आज मैं पढ़ाऊँगा सारा का सारा आपको, ठीक है। मैं आपको 10 मिनट में सारा का सारा विटामिन और सेल बायोलॉजी पढ़ा दूँगा, जहां जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। 10 मिनट में आपको रिवाइज करा दूँगा। जो भी आपके पास बुक है उस बुक से आप पढ़ लेंगे, जो भी आपने नोट्स पहले बनाए हुए हैं फाउंडेशन बैच के, उन फाउंडेशन बैच के नोट्स को खोल लेंगे एक बार, जो मैं आपको 10 मिनट में समझाऊँगा, उस, उससे ही आप एक बार उसको ही अपनी मेमोरी में बैठाकर अपने नोट्स को पढ़ेंगे, 10-15 मिनट में याद हो जाएँगे, ठीक है। मैं बोलता रहूँगा क्वेश्चन, आप आंसर मन मन में देते रहेंगे, लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। जब मैं आपको रिवीजन कराऊँगा तो कौन कौन से चैप्टर कराऊँगा आज, विटामिन कराऊँगा, सेल बायोलॉजी कराऊँगा। अगली क्लास में कौन सा चैप्टर दूँगा आपको याद करने के लिए बता दूँगा अभी थोड़ी देर के बाद, ठीक है। आप सीधे होकर बैठे, लंबी लंबी साँसें लें, अंधा विश्वास रखें टीचर्स पे, है ना, क्योंकि यहाँ पर जो टीचर्स हैं और ये पहले भी सिलेक्शन करा चुके हैं आपका, पहले भी सिलेक्शन करा चुके हैं, काफी लंबे समय से पढ़ा रहे हैं सारे के सारे, और सेलेक्टेड भी हैं, ठीक है। आपके जो टीचर्स हैं वो सेलेक्टेड भी हैं, तो है, है ना। तो आप थोड़ा सा सम्मान बनाए रखें, ज्यादा अच्छा रहेगा। टाइम, टाइम की कोई दिक्कत तो नहीं आज? बावन तिरपन चौवन मिनट तो नहीं हो रही आज? कहीं टाइम की कोई दिक्कत हो किसी बच्चे को पहले ही बता दे मुझे, मैं क्लास उसी समय बंद कर दूँगा जिस समय आप कह देंगे, है ना। क्योंकि मेरा टाइम तो देखो, हम तो, हम तो बेरोजगार व्यक्ति हैं, हमारे पास तो कोई काम नहीं है, लेकिन तुम हो भाई साहब बहुत, मतलब बहुत कीमती समय रखने वाले बच्चे, है ना। हमारे कारण तुम्हारा टाइम बर्बाद ना हो। अच्छा कमी नहीं है आज, ठीक है फिर तो। आपसे पूछेगा loss of absorb water in the form of vapours from the aerial parts of plant is called transpiration, is called transpiration. देखो आप याद रखना, अगर, अगर आपके किसी शब्द से, मेरे दिल को ठेस पहुँचती है, ठीक है? तो जितनी ठेस मेरे दिल को पहुंचेगी उससे ज्यादा ठेस मेरे भाइयों को पहुँच जाती है आपका, और उससे ज्यादा पहुँच जाती है। राहुल सर, ठीक है, मित्र भी हैं, हमारे भाई भी हैं, और हमारे मृत्युंजय सर मित्र भी हमारे भाई भी हैं, तो उन दोनों को भी ठेस पहुँच जाती है, तो हम तीनों ही परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए मैंने सोच लिया है कि भाई साहब आप कुछ भी बोल देंगे मैं नाराज नहीं होऊँगा, मैं नाराज नहीं होऊँगा, क्योंकि मेरे कारण मेरे दोनों भाई भी नाराज हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं, है ना। इसलिए आप कुछ बोलेंगे तो मैं बिल्कुल भी कुछ नाराज होने वाला नहीं हूँ। हाँ, आँखों में आँसू जरूर आ जाएँगे मेरे, लेकिन मैं कुछ बोलूँगा नहीं, है ना। अब देखो यहाँ पर सर, हाँ, यहाँ पर देख रहे हैं, अवशोषित जल का पौधे के बाह्य भाग से, अवशोषित जल का पौधे के बाह्य भागों से हास क्या कहलाता है? बाष्पोत्सर्जन कहलाता है। क्या कहलाता है? बाष्पोत्सर्जन। याद रहेगा। बाह्य भाग कौन कौन से होते हैं प्यारे बच्चों? मेनली क्या होती है? लीव्स होती है। मेनली क्या होंगी? लीव्स होंगी। छाल भी होती है, छाल, छाल में छोटे छोटे पोर्स पाए जाते हैं, इनको कहते हैं लेंटिकल्स। और जो लीव्स होती हैं, लीव्स, लीव्स प्यारे बच्चों, लीव्स, लीव्स की जो ऊपर की ये, ये जो लेयर होती है इसको कहते हैं क्यूटिकल। ये क्यूटिकल के माध्यम से भी होता है। तो प्लांट क्या करते हैं प्यारे बच्चों? प्लांट आप देख रहे हैं, प्लांट का जीवन कितना कष्टमय है। भगवान किसी को भी पौधे की योनि ना दे, क्योंकि पौधे की जो योनि होती है, पौधे का जो जीवन होता है बहुत बहुत कष्टमय होता है, ठीक है। सैकड़ों साल खड़ा रहता है एक ही जगह, कभी कभी तो सांस ले ले भी नहीं पाता है, क्योंकि दिल्ली जैसे शहर में पौधों की पत्तियों के ऊपर क्या होगा, पॉल्यूटेंट आ जाते हैं और सांस लेने में भी दिक्कत होती है, दम घुटने लगता है पौधे का, और कभी-कभी दम घुटते घुटते मर भी जाता है। पौधे में भी जीवन है, उस जीवन को भी महसूस क्या करें आप, ठीक है, पौधे का जीवन, ठीक है, उसमें भी आह निकलती है, उसमें भी आह निकलती है। आज सुबह मैं ध्यान लगा रहा था तो ये लगाओ, एक, एक गिलहरी रो रही थी, रो। जब मैंने ध्यान से उसकी बातों को सुना आपका, ठीक है, तो मैंने देखा कि बहुत कष्ट में है। तो मैं फिर बाहर निकला, मैंने देखा कि क्या कष्ट है इसको, तो उसको कष्ट था आपका, ठीक है, उसके बच्चे वगैरह किसी ने मार दिए, तो वो कष्ट में रो रही थी। तो पौधे भी रोते हैं, जानवर भी रोते हैं, इंसान ही नहीं रोते, है ना। इंसान तो बस अपनी बातों को बता देते हैं ऐसे, जैसे मैं बता देता हूँ। आप जानते हैं प्यारे जो पौधा होता है, पौधा लगातार धूप में खड़ा हुआ है। आपने कभी किसी ने रनिंग की है? रनिंग, रनिंग जब करते हैं आप, जब आपको पसीना आता है और पसीना आने के बाद जब आप पंखे के सामने खड़े होते हैं तो आपने देखा आप शर्ट ऐसे खोल लेते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं आपका, क्योंकि जैसे ही प्याचो हवा आपके पसीने में पड़ती है, आपके पसीने में पड़ेगी तो पसीना क्या होगा, आपकी बॉडी से बाहर निकलेगा, और बाहर निकलने के लिए वो लेटेंट हीट किससे लेगा, आपकी बॉडी से। तो आप देखेंगे आपकी शर्ट आपको ठंडी महसूस होगी, क्योंकि वो लगातार हीट को लॉस कर रहा है। जब भी हीट बाहर जाएगा टेम्परेचर डाउन होगा, जब भी हीट मिलेगा टेम्परेचर बढ़ेगा। इतनी बात तो सारे बच्चे जानते हैं। मान लीजिएगा आप राजा बाबू मूवी के हीरो हैं गोविंदा, और करिश्मा कपूर आपको हानि कर रही है, आपने मोमबत्ती जलाई, मोमबत्ती के ऊपर हाथ रखा, जब तक हानि करोगी हाथ नहीं हटेगा।
लेकिन जैसे ही आपको एक्स्ट्रा हीट मिलती है आपका हाथ जलने लग जाता है और आप कहते हैं कि बाद में देखते हैं, ठीक है, क्योंकि प्यार मोहब्बत सब बाद में हो जाता है। पहले क्या देखा जाता है, शरीर का कष्ट। अगर शरीर को कष्ट ज्यादा मिलता है तो ये सारे के सारे जो भूत होते हैं ये सब गायब हो जाते हैं। तो प्यार जो प्लांट मेंटेन क्या करेगा टेम्परेचर को, किसकी हेल्प से, ट्रांसपायरेशन। क्योंकि जब ट्रांसपायरेशन करेगा पौधा तो उसका टेम्परेचर डाउन होगा, अब वो धूप में भी अच्छे से महसूस कर पाएगा। यही कारण है कि पौधा लगातार ट्रांसपायरेशन करता है, तो उसके नीचे खड़े हुए व्यक्ति को कैसा एहसास होगा, ठंडक का। तो ठंडक का एहसास इसलिए होता है, ठंडक का एहसास इसलिए ही होता है, सारे बच्चे याद रखेंगे। प्लांट कैसा एहसास करेगा, ठंडक का। याद रखेंगे प्यारे बच्चों, जो पौधा होता है, पौधा, अगर पौधे ने प्यारे बच्चे पानी को एब्जॉर्ब किया, पौधे ने पानी को एब्जॉर्ब किया, कितने पानी को एब्जॉर्ब किया पौधे ने, मान लीजिएगा 100 लीटर्स पानी को एब्जॉर्ब किया, तो पौधा क्या करता है, पौधा क्या करता है 95 से लेकर 99 लीटर्स पानी को क्या करता है, लॉस कर देता है ट्रांसपायरेशन। 95 से लेकर 99% पानी को लॉस कर देगा। तो ये अच्छी बात होती है, खराब बात होती है? अच्छी बात है, खराब बात है? खराब बात है भाई साहब, है ना। मान लो आप कमा रहे हैं 1 लाख रुपए और 95,000 लॉस कर रहे हैं, 95,000 उड़ा रहे हैं, तो ये अच्छी बात है, खराब बात है? खराब बात है। लेकिन आप जानते हो 95,000 जो आप खर्च कर रहे हैं उसमें ईएमआई भी जा रही है आपकी, उसमें आप ट्यूशन की फी भी दे रहे हैं, कुछ और काम भी कर रहे हैं, तो प्याचो आवश्यक भी है। आवश्यक क्यों है? क्योंकि यहाँ पर पानी ही मूव नहीं करता, यहाँ पर पानी के साथ साथ प्यारे बच्चों मिनरल्स भी जाते हैं। क्या कहते हैं? मिनरल्स। अगर ये मिनरल्स नहीं जाएँगे तो पौधे में बहुत सारी प्रोसेस रुक जाएगी। तो प्याचो इसलिए इसको क्या कहते हैं, नेसेसरी इविल, आवश्यक दोष है। प्याचो जो पानी लॉस कर रहा है ये गलत तो है, ये गलत तो है, ये इविल तो है, लेकिन आवश्यक है। तो कभी-कभी कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो जीवन में लिए जाते हैं, अगर वो दर्द आपको ना मिले तो आप जीवन में आगे नहीं बढ़ेंगे। आपने देखा आपके मन में भी किसी ना किसी का कोई दर्द होगा, किसी रिश्तेदार ने कुछ बोल दिया होगा, किसी परिवार वाले ने भी कुछ बोल दिया होगा कि, कि ना तो तेरे बाप पढ़ा ना तू पढ़ पाएगा, ना तो तेरे भाई पीसीएस ऑफिसर बन पाया ना तू बन पाएगा। तो ये जो दर्द होते हैं, ये दर्द आपको एनर्जी प्रदान करते हैं। ऐसे दर्द देने वाले लोगों का सम्मान करना चाहिए, क्योंकि अगर वो ऐसे दर्द ना दे तो हो सकता है आप इतना पढ़ाई ना करें। ट्रांसपायरेशन जो होता है, ट्रांसपायरेशन प्यार mainly occurs through, transpiration mainly किसके माध्यम से होता है? तो प्यार पौधे में क्या है, पत्तियाँ, और पत्तियों में क्या होते हैं, रंध्र होते हैं। तो प्यार मेनली किसके माध्यम से होता है, लीव्स के माध्यम से, लगभग 90% होता है। और इस ट्रांसपायरेशन को बोलते हैं फोलियर ट्रांसपायरेशन। दूसरा होता है क्यूटिकल, मैंने आपको बताया था क्यूटिकल, जो लीव्स होती है, लीव्स के ऊपर की जो लेयर होती है उसको बोलते हैं क्यूटिकल। क्यूटिकल के माध्यम से कितना होगा, 3 से लेकर 9% होगा क्यूटिकुलर। और लेंटिकल्स क्या होंगे, जो छाल होती है, छाल पौधे की जो छाल होती है उसमें छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, वो होते हैं लेंटिकल्स। और लेंटिकल्स के माध्यम से कितना होगा प्याचो आपका, इसमें होता है आपका प्याचो 0.1 से लेकर 1% तक, काफी कम होता है, लेकिन हम इसको काउंट करते हैं। इनमें से कुछ नहीं पूछेगा, बस एक ही पूछेगा, स्टोमेटा। आपको क्या याद रखना है आपका, स्टोमेटा याद रखना है। क्या याद रखना है आपका, स्टोमेटा, ठीक है। कुछ डाउट हो तो बताओ जल्दी से आपका।
कुछ डाउट हो तो बताओ आपका। हाँ श्रियांश, श्रिया सिंह क्या पूछना चाह रहे हैं आपका, क्या पूछना चाह रहे हैं जल्दी से बताएं आप। कुछ पूछना चाह रहे थे ऐसे ही अपने मैसेज कर दिया। अर्पणा नो सर, सब ठीक है ना? कोई डाउट हो पूछ लो मुझसे। सर क्यों करता है पानी का लॉस? पानी का लॉस नहीं करेगा तो क्या होगा, मिनरल्स ऊपर कैसे मूव करेंगे? और आपको पता है, आपको पता है एक प्रोसेस होती है प्रकाश संश्लेषण, एक प्रोसेस होती है फोटोसिंथेसिस, नाम सुना है कभी आपने? अभी आगे पढ़ाऊंगा फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस में क्या होगा, जो लीव्स होती है, लीव्स, लीव्स किसका इस्तेमाल करता है? सनलाइट का इस्तेमाल करता है, सनलाइट का। और लीव्स किसका इस्तेमाल करेगा? पानी का। जो पानी एब्जॉर्ब करता है ना पौधा, उसका कुछ परसेंटेज लीव्स भी यूज करता है। किस प्रोसेस के लिए? आपका प्रकाश संश्लेषण के लिए। तो अगर पानी नहीं जाएगा तो क्या प्रकाश संश्लेषण हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। और जब प्रकाश संश्लेषण नहीं हो पाएगा तो पौधे की डेथ हो जाएगी। पौधे का जीवन किसके लिए? पौधे का जीवन आप लोगों के लिए। आप लोगों को ऑक्सीजन देने के लिए पौधे का जीवन है। आप लोगों को पौधा, पौधा आप जी लोगों को क्या प्रदान करता है? आपका भोजन प्रदान करता है। ठीक है, देखो पौधा, पौधा निस्वार्थ भाव से आपको कुछ ना कुछ दे रहा है, आपका लगातार दे रहा है, लगातार दे रहा है, लेकिन हम बदले में क्या देते हैं पौधे को? पॉल्यूटेंट देते हैं, पॉल्यूटेंट जो उसको दम घोट घोट के मार देता है। अब जब भी आप गाड़ी चलाएंगे, बाइक चलाएंगे, तो आप सोचेंगे कि जो धुआं इससे निकल रहा है वो किसको नुकसान देगा? पौधों को नुकसान भी देगा। तो आप कम से कम चीजों का इस्तेमाल करें। अगर कहीं पैदल जा सकते हैं तो पैदल जाएं, कहीं शेयरिंग पे जा सकते हैं शेयरिंग पे जाएं, ठीक है, इन चीजों का कम से कम इस्तेमाल करें। समझ गए आप? बहुत बढ़िया। Sir root pressure maintain, root pressure maintain नहीं, रूट प्रेशर तो रिजेक्ट हो गया, रूट प्रेशर थ्योरी, क्योंकि रूट प्रेशर के द्वारा केवल छह मीटर तक ही पानी जा सकता था आपका, वो रिजेक्ट हो गया। आज, आजकल हम कौन सी थ्योरी मानते हैं आपका? Dixon and Joly theory, Dixon and Joly theory को मानते हैं। हाँ, मेडिसिन भी मिलते हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स भी मिलते हैं, बहुत सारी चीजें मिलती हैं आपका नेचर से, है ना। बारिश भी जो हो रही है वो भी पौधों की वजह से हो रही है, बहुत सारी चीजें, लेकिन मैंने दो चार चीजें मेन मेन बता दी आपको। तो प्रकाश संश्लेषण भी बताऊंगा आज की क्लास में, लास्ट में बताऊंगा। मैं आगे बढ़ जाऊं, ठीक है। आप जानते हैं प्याचो, एक बात बताइएगा आप, आप बताइएगा सारे के सारे बच्चे, जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं, जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं, उनकी लीव्स बड़ी बड़ी क्यों होती हैं? Leaves of desert plants are large in size. जो लीव्स होती हैं प्याजो, जो लीव्स होती हैं डेजर्ट प्लांट की, उनकी बड़ी बड़ी लीव्स क्यों होती है? जल्दी से बताएं आप, बड़ी बड़ी लीव्स क्यों होती हैं डेजर्ट प्लांट्स की? डिक्सन जॉली थ्योरी मैं आपको बता चुका आपको, आप लेट आए होंगे मंतोष चौरसिया।
मैंने उसमें बताया कि जो पानी के मॉलिक्यूल होते हैं आपका, वो कोहेसिव फोर्स द्वारा जुड़े होते हैं। जब पौधा ट्रांसपायरेशन की प्रोसेस करता है तो ट्रांसपायरेशन कारण क्या होगा? पुल क्रिएट होता है। पुल मतलब खींचना। तो ट्रांसपायरेशन पुल, वहाँ पर एनर्जी का खेल होता है। अब क्या होगा आपका, जब ट्रांसपायरेशन पुल क्रिएट होगा तो पानी को ऊपर की ओर खींचता है और पानी ऊपर आता है, वेपर्स के रूप में निकलता रहता है और पानी लगातार ऊपर की ओर जाता रहता है। बताया मैंने आपको? हाँ, ताकि पानी को स्टोर करे, पानी को लॉस कम करे। देखो क्वेश्चन ही गलत है, फिर भी आपने आंसर दिया, बहुत अच्छी बात है। प्याजो जो लीव्स होती हैं डेजर्ट प्लांट्स की, वो तो मॉडिफाइड हो जाती है किसमें आपका स्पाइंस में। क्यों? रोकने के लिए, आपका ट्रांसपायरेशन के रेट को रोकने के लिए। आप जानते हैं, मान लीजिएगा सर लीव्स बड़ी बड़ी होती तो ट्रांसपायरेशन का रेट ज्यादा होता है, पानी का लॉस ज्यादा होता है। एक तो पानी की वैसे ही कमी है। जब भी आपकी सैलरी कम होगी जीवन में तो क्या आप अपने खर्चे के बढ़ाएँगे घटाएँगे? घटाएँगे। पानी की कमी चल रही है तो क्या कोई ऐसा पौधा होगा भाई साहब जो पानी को ज्यादा लॉस करेगा? नहीं करेगा। तो याद रखना आपका जो लीव्स होती है डेजर्ट प्लांट की, वो मॉडिफाइड हो जाती है। इवन उसमें फोटोसिंथेसिस का काम कौन करता है? मान लो ये ये नाग फनी है आपका, तो नाग फनी में लीव्स किसमें बदल गए आपकी? कांटों में। तो आप देखिए इसमें फोटोसिंथेसिस का काम कौन करता है? कौन करता है? इसका स्टेम करता है। इसका स्टेम काम करेगा फोटोसिंथेसिस का। इसमें मोटी सी बैक्स लेयर भी आ जाती है ताकि पानी का लॉस बिल्कुल भी ना हो और ये पौधा बिना पानी के भी तीन चार पांच छह महीने खड़ा रहे आराम से, कोई दिक्कत ना हो। समझ गए आप? हाँ बिल्कुल बिल्कुल रोशन बिल्कुल सही बता रहे हैं आपका। ठीक है, बड़े आगे। हाँ लीव्स भी नहीं होते हैं, विदाउट लीव्स भी हो जाते हैं, तो आप समझ गए। आप जानते हैं प्याचो, आपने कभी कपड़े धोए हैं किसी बच्चे ने? क्या आप अपने कपड़े खुद धोते हैं? यस नो। तो आपने देखा जब कपड़े आप धोते हैं और कपड़ों को सुखाने के लिए जाते हैं, तो आप बताइएगा जब कपड़ों को सुखाने के लिए जाते हैं तो कब कपड़े जल्दी सूखते हैं, गर्मी में या सर्दी में? गर्मी में। हवा चल रही होगी, हवा रुक रही होगी, हवा चल रही होगी। जब ह्यूमिडिटी होगी, ह्यूमिडिटी नहीं होगी, मतलब जब बरसात होगी या गर्मी होगी, गर्मी में, है ना। जब आप कपड़ों को सुखाते हैं तो क्या ऐसा गोला बना के रख देते हैं, फैला के रखते हैं? फैला देते हैं। मतलब जितना अधिक सरफेस एरिया होगा उतना ही रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन हाई होगा, जितना अधिक टेम्परेचर होगा उतना ही रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन हाई होगा, और जितनी ह्यूमिडिटी कम होगी उतना ही रेट ऑफ ट्रांसपायरेशन ज्यादा होगा। तो ये सारी की सारी बातें आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो याद रखना प्यार rate of transpiration will be higher. कब हायर होगी? जब ट्रांसपायरेशन, जब टेम्परेचर ज्यादा होगा, जब हवा चल रही होगी, जब आर्द्रता कम होगी और जब लार्ज सरफेस एरिया होगा लीव्स का। तो इन कंडीशन में रेट ऑफ ट्रांसपायरेशन क्या होगा? हायर होता है। याद रखेंगे सारे के सारे बच्चे, इसको रिलेट कर लेंगे आप कपड़े सुखाने से, आंसर आ जाएगा, कुछ गलत होने वाला नहीं है आपका। ठीक है, अब यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं।
प्यार जो आपने देखा होगा इसको मेजर किया था पोटोमीटर, पढ़ लेना, कोई जरूरी नहीं है आपका। एक प्रोसेस होती है बिल्टिंग, ये आपने बहुत देखी होगी, जब आप कोई गेंदे का पौधा लगाते हैं, मिर्च का पौधा लगाते हैं, टमाटर का पौधा लगाते हैं, तो आपने देखा होगा दोपहर के टाइम जब तीन चार बज जाते हैं तो पौधा मुरझा जाता है, आपको टेंशन हो जाती है। तो आप क्या करते हैं प्याचो, जब आपको टेंशन हो जाती है तो आप क्या करते हैं, आप जाते हैं पानी लेकर, पानी उसकी रूट के पास डाल देते हैं। तो आप देखते हैं छह सात बजे तक, एक दो घंटे के बाद जब आप उस पौधे को देखते हैं तो वो फिर से हरा भरा होने लगता है, ठीक है। तो ये जो होती है बिल्टिंग होती है मुरझाना। बिल्टिंग दो प्रकार की होती है प्यारे बच्चों, एक होती है टेम्परेरी। टेम्परेरी बिल्टिंग कब होगी, मान लीजिएगा सर आप, आपको जब मान लीजिएगा सर मम्मी को पापा ने पैसे दिए एक हजार रुपए, तो आप देखते हैं कभी कभी मम्मी से पैसे पापा दो हजार ले लेते हैं, है ना, एक हजार दिए दो हजार ले लेते हैं, और ऐसा अक्सर होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो पैसा स्टोर था मम्मी के पास वो भी पापा ने ले लिया। तो मान लीजिएगा इस पौधे ने पानी एब्जॉर्ब किया दस लीटर, लेकिन लॉस कर दिया ग्यारह लीटर। सर ग्यारह लीटर कैसे लॉस कर देगा? कुछ पानी क्या होगा यहाँ पर स्टोर रहता है जो पौधे को सीधा खड़ा करने में हेल्प करता है, और जब ग्यारह लीटर लॉस कर देगा तो क्या होगा, पौधा क्या होगा, मुरझा जाता है। लेकिन फिर से जब इसमें पानी डालते हैं तो ये फिर से क्या होगा, हरा भरा हो जाता है। तो इसको दें टेम्परेरी। टेम्परेरी क्या होगा, अस्थाई, टेम्परेरी है, फिर से हो जाएगा ठीक। लेकिन एक परमानेंट बिल्डिंग होती है, परमानेंट। परमानेंट में क्या होगा प्यारे बच्चों, जो जाइलम टिश्यू होता है जिसके माध्यम से क्या होगा आपका, जिसके माध्यम से क्या होगा, पानी ऊपर मूव कर रहा है, ये खराब हो जाए, या इसमें फंगी का इन्फेक्शन हो जाए, या इसमें बबल्स आ जाए, एयर बबल्स आ जाते हैं। तो जब बबल्स आ जाएंगे, एयर बबल्स वगैरह आ जाएंगे, तो पानी यहाँ से कहाँ नहीं पहुंच पाएगा आपका, कहाँ नहीं पहुंच पाएगा, लीव्स में। पौधा स्थायी रूप से मुरझा जाता है। देखा होगा आपने, शीशम के पेड़ देखे होंगे आपने, या कुछ पेड़ खड़े रहते हैं आपका, बड़े बड़े पेड़ सूख जाते हैं, या उनके पौधे का एक हिस्सा सूख जाता है, तो वो होती है परमानेंट बिल्डिंग। समझ गए बिल्डिंग क्या होती है? गिलानी समझते हैं, गिलानी इसको बोलते हैं गिलानी, ठीक है। बिल्डिंग को क्या बोलते हैं, गिलानी कहते हैं, गिलानी, है ना, या मिलानी या गिलानी। जैसे आपको होती है आत्मग्लानि, जीवन में आप कभी-कभी कोई ऐसा कांड कर देते हैं, ऐसा कोई कार्य कर देते हैं कि आपको होती है आत्मग्लानि, आप कहते हैं काश ये ना किया होता। और कभी-कभी होती है परमानेंट स्थायी ग्लानि, कि जब जब आपको वो बातें याद आएंगी तब तक होगी आपको आत्मग्लानि। कुछ आत्मग्लानि ऐसी होती है भाई साहब जो पूरी जिंदगी के लिए क्या बन जाती, नासूर बन जाती है, आपको बार-बार याद दिलाई जाती है, है ना। तो वो होती है परमानेंट आत्मग्लानि, परमानेंट आत्मग्लानि। जैसे आपसे आपके बच्चे पूछेंगे, पापा पापा मम्मी मम्मी आपने तैयारी की थी बीपीएससी की, आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, उन अंकल का तो हो गया जो आपके दोस्त थे। तो आपको होगी परमानेंट आत्मग्लानि। टेस्ट में नंबर कम आए, टेम्परेरी, सिलेक्शन नहीं हुआ, परमानेंट। जब तक जियोगे तब तक भाई साहब ये आत्मग्लानि कहीं ना कहीं आप किसी के सामने रखते रहोगे कि हमने भी तैयारी की थी, अच्छा हुआ क्यों नहीं आपका।
तो आप कुछ नहीं बोल पाएँगे। तो आप समझ लें, आप टेम्परेरी तो ठीक है, परमानेंट आत्मग्लानि मत रख लेना मन में, कहीं फिर दिक्कत हो जाए। एक होता है गटेशन, गटेशन क्या होगा? आप बरसात के दिनों में घास के मैदान में घूमने जाते हैं तो आपने घास के मैदान पर घास के ऊपर क्या होगा, पानी की बूंदें आ जाती हैं। ओस नहीं, ओस सर्दियों में आती है। जब आप पढ़ेंगे ड्यू फॉर्मेशन आपका, ठीक है, और आप पढ़ेंगे आपका फ्रॉस्ट फॉर्मेशन, ये बहुत सारे फॉर्मेशन पढ़ते हैं ज्योग्राफी में, है ना। बादलों का निर्माण कैसे होता है, सब पढ़ते हैं। प्रेसिपिटेशन एक टॉपिक आता है, उसमें पढ़ते हैं। तो प्यारो ये मेरे पास क्या है आपका घास है, ये मेरे पास क्या है, घास है, ये मेरे पास घास है प्यारो। बरसात का दिन है, बरसात का दिन है तो घास जहाँ पर होगी वहाँ पर क्या भरा हुआ है, वहाँ पर क्या भरा हुआ है प्यारो, पानी। यहाँ पर पानी भरा हुआ है, यहाँ पर क्या भरा हुआ है, पानी, ये पानी भरा हुआ है, यहाँ पर वाटर है, पानी भरा हुआ है। अब प्याचो घास ने क्या किया, घास ने क्या किया, पानी को एब्जॉर्ब किया, यहाँ पर पानी एब्जॉर्ब हो रहा है लगातार, पानी भरा हुआ है तो पानी एब्जॉर्ब हो रहा है। अब रात का समय, अर्ली मॉर्निंग का समय होता है, कब होती है, अर्ली मॉर्निंग में होती है, अर्ली मॉर्निंग में होती है, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, ट्रांसपायरेशन क्या होगा, ट्रांसपायरेशन, ट्रांसपायरेशन बाष्पोत्सर्जन, यहाँ पर बाष्पोत्सर्जन क्या होगा, लो होता है। एब्जॉर्प्शन जो होगा पानी का एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन क्या होगा पानी का प्यार आपका एब्जॉर्प्शन क्या होगा, हाई होता है। एब्जॉर्प्शन हाई का हाई होगा, ट्रांसपायरेशन क्या होगा, लो होगा। अर्ली मॉर्निंग का समय होगा, क्या होगा, अर्ली मॉर्निंग होगा, ट्रांसपायरेशन लो होगा, एब्जॉर्प्शन क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। स्टोमेटा क्या होते हैं इसमें, स्टोमेटा क्या होते हैं प्यार क्लोज होते हैं। स्टोमेटा क्या होते हैं, क्लोज होते हैं, क्लोज है भाई साहब, सो रहे हैं आराम से स्टोमेटा। तो जब स्टोमेटा यहाँ पर स्टोमेटा क्या है, क्लोज है, और पानी लगातार आ रहा है, पानी लगातार आ रहा है, स्टोमेटा क्या है, क्लोज है, तो वही केस बन जाएगा ना रूट प्रेशर वाला, कि पानी इकट्ठा हो जाता है रूट में और पानी क्या होगा ऊपर की ओर आता है, एक रूट प्रेशर क्रिएट हो जाता है। अब रूट प्रेशर यहाँ बन गया, अब पानी क्या होगा प्याजो बाहर नहीं निकल पा रहा है। तो आपने कभी पनीर बनाया, पनीर, तो पनीर जब बनाते हैं आपने देखा कि सूती कपड़ा लेते हैं, उसमें फटा हुए दूध का जो पनीर है उसको डालते हैं, फिर उसको क्या करते हैं आपका प्रेस करते हैं। तो आपने देखा उसमें से उसके जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं उसमें पानी क्या होगा बूंदों के रूप में बाहर आता है। तो प्याचो ऐसे ही यहाँ लीव्स में छोटे छोटे छिद्र होते हैं, इन छिद्रों को क्या बोलते हैं, इन छिद्रों को बोलते हैं हाइड्रेथोड्स। क्या बोलते हैं, हाइड्रेथोड्स कहते हैं इनको, बोलते हैं आपका हाइड्रेथोड्स। इनको बोलते हैं जल रंध्र। क्या बोलते हैं, जल रंध्र। इनको जल रंध्र कहा जाता है और इनके माध्यम से इंप्योर वाटर क्या होगा प्याचो बाहर आ जाएगा। और ये जो प्रोसेस होती है जिसमें इंप्योर वाटर बाहर आता है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं गटेशन। क्या बोलते हैं, गटेशन। तो जो गटेशन की प्रोसेस होती है प्याचो, गटेशन की प्रोसेस जो होगी इस ये कब होगी, जब रेट ऑफ ट्रांसपायरेशन क्या होगा, कम हो जाएगा रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन से। पानी का एब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा, ट्रांसपायरेशन कम होगा, तो क्या होगा, रूट प्रेशर डेवलप हो जाता है और जिसके कारण क्या होगा, इंप्योर वाटर, कैसा पानी आपका इंप्योर वाटर बाहर आने लगता है, किसके माध्यम से, हाइड्रोथोड्स के माध्यम से। और ये जो प्रोसेस होती है इस प्रोसेस को होते हैं गटेशन। बस याद रखना, गटेशन में कैसा पानी लॉस होता है, इंप्योर, और किसके माध्यम से होता है, हाइड्रोथोड्स। बस यही दो क्वेश्चन याद रखने हैं आपको। ट्रांसपायरेशन में प्योर वाटर लॉस होता है, गटेशन में इंप्योर होगा। ट्रांसपायरेशन में किसके माध्यम से पानी लॉस होता है प्याचो, किसके माध्यम से होगा जल्दी से बताएँगे। ट्रांसपायरेशन में ट्रांसपायरेशन में किसके माध्यम से पानी लॉस होता है? स्टोमेटा। और इसमें किसके माध्यम से होता है? हाइड्रोथोर्स। क्या इतनी बात समझ में आती है? बहुत बढ़िया। सर आपसे पढ़ने में बड़ा अच्छा लगता है, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। वो गाना है ना, तुमसे मिलना बात करना बड़ा अच्छा लगता है, है ना। मूवी देख तेरे नाम, तो उस समय के जो बच्चे थे ना, 2003-4 के जो बच्चे थे आपका, जो पढ़ रहे थे उस समय, तो उनका बड़ा फेवरेट ये गाना हुआ करता था आपका। और उस समय की मूवी में सलमान खान ने जो बाल लगते ना भाई साहब, ऐसी बाल रखने लगे थे आपका बहुत सारे बच्चे, है ना। और, और उनका नाम पड़ जाता था तेरे नाम। मतलब फिल्में आपके जीवन को बहुत अफेक्ट करती हैं, हमारे समाज को। तो फिल्में बड़े सोच समझ के बनानी चाहिए। फिल्मों में क्या होना चाहिए? साइंस होनी चाहिए, साइंस, ताकि बच्चा साइंटिफिक अप्रोच पे जाए। और हमारे यहाँ मूवी कैसी बनती है? गैंगस्टर वाली। तो आप देखेंगे मैक्सिमम मूवी जो गैंगस्टर वाली बनी हुई है, तो आपने जी जहां जहां जिन जिन क्षेत्रों में वो मूवी ज्यादा चलती है, तो वहां वहां के बच्चे ज्यादा गैंगस्टर बनना चाहते हैं, ठीक है। देखते हैं गैंगस्टर भाई साहब पुलिस वालों को मार रहा है, कहीं नेता को मार रहा है, कहीं किसी को मार रहा है, सरकारें उसकी हिसाब से चल रही है, तो प्याचो उसके मन में एक हो जाता है कि गैंगस्टर बनना है। और पब्लिक डरती है, जो पब्लिक देख रही है आपका, वो गैंगस्टर से मूवी में डर रही है, तो वो रियल में भी डरने लगती है। तो मूवी आपके जीवन को अफेक्ट करती है बहुत ज्यादा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सर, एक होता है स्टोमेटा। स्टोमेटा को जब मैं देखता हूँ प्याचो, स्टोमेटा को देख लो एक बार, स्टोमेटा क्या होता है। सारे बच्चे यहाँ पर देखेंगे स्टोमेटा क्या होता है। स्टोमेटा, स्टोमेटा क्या होगा प्याचो? स्टोमेटा रंध्र क्या होता है? रंध्र। तो रंध्र जो होता है प्याचो, रंध्र में क्या होंगे? रंध्र जो लीव्स होती है हमारे पास, लीव्स, ये मेरे पास लीव्स हैं प्यारे बच्चों, लीव्स हैं। लीव्स में क्या होंगे? छोटे छोटे पोर्स होते हैं। लीव्स में यहाँ पर छोटे छोटे पोर्स होते हैं, इन पोर्स को क्या बोलते हैं? स्टोमेटा। और जब मैं इन स्टोमेटा को थोड़ा जूम करके देखता हूँ, थोड़ा बड़ा करके देखता हूँ स्टोमेटा को, तो मैं देखता हूँ प्यारे बच्चों, इनके पास क्या होती है? इनके पास क्या होंगी? दो गार्ड सेल्स होती हैं। इनके पास क्या होंगी? दो गार्ड सेल्स होंगी, इनके पास दो गार्ड सेल्स होती हैं। और गार्ड सेल्स का जो इनर वाला लेयर होता है, इनर वाला लेयर जो होता है गार्ड सेल्स का, जो गार्ड सेल्स की इनर लेयर होती है, जो गार्ड सेल्स की इनर लेयर होती है प्यारे बच्चों, थिक होती है, और बाहर वाली लेयर क्या होगी? थिन होती है। तो ये हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों? गार्ड सेल्स। ये हमारे पास गार्ड सेल्स हैं, गार्ड सेल, इनको होते हैं मुख्य कोशिका। क्या होते हैं? मुख्य कोशिका। गार्ड सेल्स होती है, मुख्य कोशिका होती है। और इनके बाहर होती हैं प्यारे बच्चों सब्सिडी सेल्स। ये सात से लेकर नौ तक होती हैं सब्सिडी सेल्स। इनको होते हैं सहायक कोशिका। ये होती है प्यारे बच्चों आपका सब्सिडी सेल। यहाँ पर ये सब्सिडी सेल होती है, सब्सिडी सेल, इनको होते हैं सहायक कोशिका। क्या होते हैं? सहायक कोशिका कहते हैं, सहायक कोशिका। इनको सब्सिडी सेल्स कहते हैं, सहायक कोशिका कहते हैं। और प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर होता है स्टोमेटल पोर। यहाँ पर स्टोमेटल पोर होता है, स्टोमेटल पोर। यहाँ पर स्टोमेटल पोर होता है। इनको होते हैं रंध्रीय छिद्र। इनको रंध्रीय छिद्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रंध्रीय छिद्र।
क्या होगा? स्टोमेटल पोर होगा, रंध्र छिद्र होगा, ठीक है? ये रंध्र छिद्र होता है, स्टोमेटल पोर होता है। तो सारे बच्चे याद रखेंगे, सारे बच्चे याद रखेंगे बच्चों आपका। जो स्टोमेटा होते हैं, क्या होते हैं? स्टोमेटा। जो स्टोमेटा होंगे, जो रंध्र होते हैं आपका, जो रंध्र होते हैं, वो रंध्र में स्ट्रक्चर पाई जाती है प्याचो गार्ड सेल्स और सब्सिडी सेल्स वाली स्ट्रक्चर पाई जाती है। जो गार्ड सेल्स होती हैं, गार्ड सेल्स, इनका जब शेप देखता हूँ मैं, गार्ड सेल्स का शेप देखता हूँ तो मोनोकोट प्लांट्स। आपने कभी आपने कभी मूंगफली खाई है? मूंगफली? हाँ सर खाई है, कल ही खाई थी सर। तो जो मूंगफली होता है प्याचो, जो कच्चा बादाम होता है, मूंगफली कच्चा बादाम भी कह देते हैं। तो याद रखेंगे बच्चों आपका, हाँ। अब देखो यहाँ पर सर, मूंगफली जब आप खाते हैं तो मूंगफली को जब आप छीलते हैं तो उसमें से एक दाना निकलता है। तो क्या उस मूंगफली के दाने को आप दो भाग में डिवाइड कर देंगे? यस, कर देंगे। तो जो दो भाग में डिवाइड हो जाते हैं उनको बोलते हैं डाइकोट्स। क्या होते हैं? डाइकोट्स, ठीक है। उनमें डाइकोटाइलिडन्स होते हैं, डाइकोट्स प्लांट कहते हैं उनको। आम की गुठली को दो भाग में डिवाइड कर देंगे सर, आम की गुठली को तो नहीं कर पाते हैं, कर देंगे। जब आम की गुठली के अंदर से पपैया निकलता है, जिसको आप बजाते भी हैं, पपैया, उसको एक तरफ से थोड़ा छील लेते हैं और फिर उसको बजाते हैं, गाँव में बच्चे ऐसा करते हैं। और आम के गुठली की जो प्यार, जो मीठी मीठी चटनी होती है, वो भी बड़ी स्वादिष्ट होती है, है ना। मतलब कुछ लोग तो भाई साहब गुठली को ही खाना पसंद करते हैं मीठी चटनी में, गुठली, आम की गुठली बड़ी स्वादिष्ट होती है। मेरे मुँह में पानी आने लगा, हो सकता है आपके मुँह में पानी आने लगा हो। जो पानी के हाथ की रोटी होती है, पानी के हाथ की रोटी घी लगी हुई, और वो मीठी चटनी होती है और साथ में होती है दही, वाह क्या आनंद होता है, है ना। लड़कियाँ बड़े शौक से खाती हैं, लड़के भी खाते हैं, लड़कियाँ भी खाते हैं। मैक्सिमम अचार मेल के लिए बनाया जाता है। और मीठे आम की जो चटनी होती है, जैसे आम के पापड़ होते हैं, महिलाएँ खाना बड़ा पसंद करती हैं आम पापड़, है ना। हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मुँह में पानी आ गया मुझे लग रहा है तुम्हारे अभी खाना में। आप क्या आप चावल को दो भाग में डिवाइड कर देंगे? चावल को, गेहूँ को दो भाग में डिवाइड कर देंगे आप, गेहूँ को चावल को? तो अगर आप गेहूँ चावल को दो भाग में डिवाइड नहीं कर पा रहे हैं तो प्याजो वो कैसे होंगे? मोनोकोट। और जिनको कर देते हैं वो डाइकोट होते हैं। इसके साथ साथ कभी आप धान के खेत में जब आप जाते हैं, धान काफी होता है बिहार में, तो आपने कहा धान की लीव्स जब देखेंगे आप तो ऐसे पैरेलल लीव्स होती हैं, गेहूँ की भी धान की भी। लेकिन जब आप किसी डाइकोट प्लांट की लीव्स देखेंगे, मान लीजिएगा आपने प्याजो पीपल की लीव देखी, पीपल, ये पीपल का पेड़ है, तो आपने देखा इसमें क्या होगा, पीपल के पेड़ में क्या होगा, यहाँ पर होता है मिडरिब, मध्य सिरा, यहाँ पर ये मिडरिब होती है जिसको होते हैं मध्य सिरा, क्या बोलते हैं? मध्य सिरा। और यहाँ पर क्या होगी प्याचो, ये आपका, ये क्या होंगी? वेन होती है, क्या होंगी? वेन होती है, वेन क्या होंगी? सिरा होंगी। वेन क्या होंगी प्याचो? सिरा होती है। यहाँ पर क्या होगा? मिडरिब होती है, मिडरिब, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा? वेन होगा। तो याद रखेंगे जो शेप होती है गार्ड सेल्स की, जो शेप होती है आपका मुख्य कोशिका का जो आकार होता है वो मोनोकोट प्लांट्स और डाइकोट प्लांट्स, मोनोकोट होंगे और डाइकोट होंगे। मोनोकोट में प्याचो क्या होंगे? डम्बल शेप पाई जाएँगे। कैसी होंगी? Dumbbell shape. मोनोकोट में जो गार्ड सेल्स होती है वो कुछ इस प्रकार की पाई जाती है, डम्बल शेप। जिम क्या होगा तुमने, और इसमें पाई जाती है आपका किडनी शेप। बस याद रखना शेप कैसी होती है, बस इतना याद रखेंगे तो काम चल जाएगा।
ठीक है। अगला आता है प्यार हमारे पास डिफ्यूजन। डिफ्यूजन, होली, होली तो खेली होगी आपने। आप देखते हैं जब होली में हम क्या करते हैं, पानी इकट्ठा करते हैं बाल्टी में और इसमें थोड़ा सा कलर डाल देते हैं। तो अगर कलर जो होता है ना, जब कलर मूव करता है, आपने देखा अपने साथ साथ थोड़ा थोड़ा रंग छोड़ता जाता है। और अभी पूरे के पूरे पानी में कलर नहीं फैला है आपका यूनिफॉर्मली। फिर आप क्या करते हैं प्यार पिचकारी लेते हैं और पिचकारी को उसमें घुमाते हैं, फिर भी अगर नहीं होता तो पिचकारी में पानी भरते हैं और फिर क्या करते हैं, पिचकारी की को उसमें ही छोड़ देते हैं बाल्टी में। तो आप देखते हैं धीरे धीरे क्या होगा, आपका प्याजो कलर पूरी तरीके से मिक्स हो जाता है। तो वो किस प्रोसेस द्वारा आ रहा है आपका डिफ्यूजन, क्योंकि डिफ्यूजन प्याजो वो प्रोसेस है जिसमें गैस के मॉलिक्यूल, जिसमें आयंस, जिसमें क्या होगा मॉलिक्यूल्स, जिसमें मॉलिक्यूल्स कहाँ मूव करते हैं, अपनी अधिक मात्रा से, अपनी अधिक मात्रा से कहाँ मूव करते हैं, कम मात्रा की तरफ मूव करते हैं, अपनी अधिक मात्रा से कम मात्रा की तरफ मूव करते हैं जब तक कि इक्वल ना हो जाए। जो गाँव के बच्चे होंगे या जो यूपी और बिहार के बच्चे होते हैं, उन्होंने देखा होगा कि कभी-कभी बस वगैरह में कोबरा का परफ्यूम लगा के कोई, कोई व्यक्ति या कोई मोहतरमा आ जाती है और पूरे के पूरी बस में कोबरा की खुशबू फैल जाती है। कोबरा एक ऐसा परफ्यूम होता है जिसको यूपी बिहार वाले बच्चे सबसे पहले लगाना सीखते हैं और खुशबू इतनी बेहतरीन होती है उसकी कि एक बार आप सर्दियों के शुरू, शुरू में अगर आपने स्वेटर पे लगा लिया कोबरा का परफ्यूम तो पूरी सर्दी निकल जाएँगी लेकिन खुशबू नहीं जाएगी कोबरा का परफ्यूम। कभी कभी तो भाई साहब इतना कोबरा का परफ्यूम लगा के कोई इंसान आ जाता है कि सामने वाले को छींक आने लग जाती है, है ना। जैसे वो होता है ना, वो शादी विवाह में आपने देखा होगा रात की शादी होती है तो शादी विवाह में कोई ऐसा व्यक्ति एक रूम के अंदर आ जाता है जहाँ पर सब लोग सोए होते हैं और जैसे ही भाई साहब वो व्यक्ति अपने जूतों को निकालता है तो उसके मोजों में से इतनी बदबू आती है उसको महसूस नहीं होती, लेकिन उस कमरे के अंदर जितने व्यक्ति सो रहे होते हैं सबके सिर में दर्द हो जाता है उसके मोजों की बदबू सूंघ के, उसको महसूस नहीं होगी। देखा है आपने? यस। तो वो प्रोसेस होती है डिफ्यूजन। तो डिफ्यूजन पे आज वो प्रोसेस है जिसके माध्यम से क्या होगा, गैस का, आयंस का, मॉलिक्यूल्स का अपनी अधिक मात्रा से कम मात्रा की तरफ क्या होगा आपका मूवमेंट होता है। या डिफ्यूजन में क्या होगा प्याचो, मॉलिक्यूल्स जिसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होती है उसकी वो कहाँ मूव करता है, कम काइनेटिक एनर्जी की तरफ मूव करता है। मतलब इसमें क्या होगा, डिफ्यूजन कहाँ होता है, हाई काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल से कम काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल की तरफ होता है डिफ्यूजन। तो मेरे हिसाब से आप डिफ्यूजन को समझ गए होंगे आपका, ठीक है। अच्छा, आप, आप पटना बिहार से हैं, लेकिन आज तक हो सकता है आपकी फैमिली कोई ठीक ठाक हो, है ना। हमने तो गाँव में पहली बार जब परफ्यूम लिया था बीस रुपए का मिला था आपका कोबरा का परफ्यूम, उसको एक दो बार लगाया बस, फिर लगाया नहीं कभी जीवन में। परफ्यूम की कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ती है, है ना। आप कहीं जाना होता है तो परफ्यूम वगैरह लगाना शुरू कर-, करता हूं मैं। और मेरे पास, मैं बता रहा हूं आपको, इंडिया का कोई ब्रांड नहीं है मेरे पास। मेरे पास लंदन, रशिया, मेरे पास स्कॉटलैंड, है ना, जर्मनी, इन सब के ब्रांड है मेरे पास परफ्यूम के। इंडिया का कोई ब्रांड मैं नहीं लगाता।
कहाँ भाई साहब परफ्यूम मिलता नहीं था। अब जो भी आता है बाहर से विदेश से तो मेरे लिए क्या लाता है? परफ्यूम ले आता है या कुछ और ले आता है? है ना? तो आप समझ रहे हो? समय समय की बात होती है देखो। अब तो अब तो मैंने, मेरे ख्याल से मेरे जूते भी आपका एक लंदन के हैं, एक स्कॉटलैंड के हैं आपका। जूते भी यहाँ के नहीं पहनता मैं। कभी भाई साहब गोल्ड स्टार पीटी शूज़ पहनते थे, सत्तर रुपए के आते थे। फिर गोल्ड स्टार पे आए एक सौ बीस रुपए के। फिर एक्शन के जूते पे आए, है ना? फिर एक कैंपस का जूता आता था आपका सात सौ रुपए का। फिर आए हम इस पे आपका नाइकी और ये आपका एडिडास रिबोक वाले जूते पे आए, है ना? फिर हम इस पे आए आपका ये जो होते हैं आपका ए सिक्स के जूते जो होते हैं ए सिक्स वगैरह के जूते जो होते हैं उन पे। खैर वो तो मैं अभी यूज़ करता हूँ। फिर हम और हायर ब्रांड पे चले गए। तो ये बात होती है। मतलब कभी कभी तो ऐसा होता है कि दस साल में जितने महँगे जूते पहने होंगे हमने, उतने महँगे जूते एक ही, आज एक ही जूता उतना महँगा जाता है। ये रहता है। लेकिन जो मज़ा उन पीटी शूज़ में आता था ना, सत्तर रुपए के जो जूते आते थे कपड़े वाले, उनको साफ़ करके जब हम जाते थे स्कूल में, वो आनंद आज भी नहीं आता है। समय समय की बात है भाई साहब। ठीक है? बढ़े आगे सर। अगला क्वेश्चन हमारे पास पे जो याद रखेंगे, ये तो नहीं पढ़ना आपको, सॉल्यूशन को याद रख लो, सॉल्यूशन। जो सॉल्यूशन होते हैं ना, सॉल्यूशन सॉल्यूशन तीन प्रकार के होते हैं। एक होते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन हाइपोटोनिक सॉल्यूशन होता है जिसमें पानी ज़्यादा होगा। मान लो सर आपने पानी ज़्यादा ले लिया, आपका चीनी कम है, पानी ज़्यादा है, तो क्या होगा? हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। एक होता है हाइपरटोनिक, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन वो होता है जिसमें चीनी क्या होगा, ज़्यादा होगा, मतलब सोल्यूट ज़्यादा होगा। एक होगा आइसोटोनिक, आइसोटोनिक वो होगा जिसमें बराबर होता है, ठीक है, जिसमें क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। अब मेम्ब्रेन के टाइप होते हैं, एक होती है परमेबल मेम्ब्रेन जो सबको पास होने देती है, एक होती है सेमी परमेबल, ये याद रखना, ये सोल्यूट को रोक लेती है, सोलवेंट को पास होने देती है, पानी को रोक लेगी, पानी को जाने लेगी, चीनी को रोक देगी। जैसे क्या होगा सेल मेम्ब्रेन, जैसे क्या होगा आपका सेलोफान मेम्ब्रेन होगा, पार्चमेंट पेपर होता है। एक होता है सेलेक्टिव, सेलेक्टिव परमेबल, जैसे आपने प्री क्वालिफाई कर लिया तो प्री क्वालिफाई करने वाले मेंस दे पाएँगे, तो वो क्या हो जाएगा, सेलेक्टिव परमेबल हो जाएगा, स्पेसिफिक सोल्यूट पास होने देता है, बाकी को रोक लेता है, जैसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन। जैसे होगा इम्परमेबल, सबको रोक लेगा। तो यहाँ से एक प्रोसेस आती है आपका ऑस्मोसिस, इसको समझ लो बस आप, फिर ये लास्ट टॉपिक है आज की क्लास का, ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस को समझ लो, ऑस्मोसिस क्या होगा, परासरण क्या होता है, काफी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। परासरण क्या होता है, तो परासरण में क्या होगा, मान लीजिएगा सर मैंने दो सॉल्यूशन यहाँ पर लिए, मैंने दो सॉल्यूशन लिए, एक लिया मैंने हाइपरटोनिक, तो अभी बताया मैंने आपको जो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन होता है वो कैसा होता है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। और एक लिया प्यार मैंने आपका हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, एक हाइपोटोनिक सॉल्यूशन लिया। एक मेरे पास कौन सा टॉनिक है, वो कौन सा सॉल्यूशन है प्यार हाइपरटोनिक। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन वो होगा जिसमें पानी की मात्रा ज्यादा होगी कम होगी, पानी की मात्रा कम होती है। और हाइपोटोनिक वो होता है जिसमें पानी की मात्रा क्या होगा आपका प्याचो ज्यादा होगा, ठीक है। और यहाँ पर, यहाँ पर प्याचो हमने, हमने यहाँ पर क्या रख दिया, हमने प्याचो यहाँ पर एक मेम्ब्रेन रख दी, इनके बीच में एक मेम्ब्रेन रख दी। मेम्ब्रेन कौन सी है अभी नहीं बता रहा मैं आपको, मेम्ब्रेन कौन सी है अभी नहीं बतलाया, बतला रहा मैं आपको, ये मेम्ब्रेन है मेरे पास। तो प्याचो आपको भी बताया मैंने डिफ्यूजन में कि पानी के मॉलिक्यूल कहाँ मूव करते हैं। पानी के मॉलिक्यूल हमेशा कहाँ मूव करेंगे, अपनी अधिक मात्रा से अपनी कम मात्रा की तरफ मूव करते हैं। पानी के मॉलिक्यूल का अपनी अधिक मात्रा से कम मात्रा की तरफ मूवमेंट क्या कहलाता है, डिफ्यूजन। क्या कहलाता है, डिफ्यूजन। अभी डिफ्यूजन है ये, पानी के मॉलिक्यूल अपनी अधिक मात्रा से कम मात्रा की तरफ मूव करते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं डिफ्यूजन। क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन, ठीक है। हाँ यस, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपकी शादी में कौन सी कंपनी के जूते मिले थे आपका? नहीं, शादी में कंपनी तो मैंने अपने आप ही, अपने आप ही चूज किया था आपका कंपनी, है ना। तो ये तो मुझे पता नहीं कौन सी कंपनी के थे, लेकिन उस समय मैं ब्रांड पहनता था आपका कौन सा, ये जो शादी के समय, अरे वो कौन सी है आपका एक वैन हुसैन, वैन हुसैन की ब्रांड पहनता था उस समय ना, वैन हुसैन। तो अलग अलग है आपका। आ, अब तो देखो, अब तो मैं, अब तो मैं कपड़े खरीदता ही नहीं हूँ, है ना, कोई ना कोई मुझे दे देता है कपड़े वगैरह, वही पहनता हूँ। तो अब से लगभग लगभग एक साल पहले से मैंने कपड़े वपड़े खरीदने बंद कर दिए, जो देता है उसका पहन लेता हूँ। जैसे अभी यहाँ पर क्लास की एक स्टूडेंट है आपका, उन्होंने भेजी थी, शर्ट भेजी थी, है ना। तो ऐसी कोई ना कोई बच्चा भेजता रहता है, कुछ सेलेक्टेड हो गया आपका, जब आते हैं तो कुछ ना कुछ कहते हैं कि सर आपके लिए लाया, मैंने कहा ठीक है चलो। तो ये अब तो यही है हिसाब, अब तो भाई साहब कोई सी कंपनी के पहन लेते हैं, जो प्रेम से देता है उसके पहन लेते हैं। तो जब तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा तुम भी कपड़ा वपड़ा भेज देना, सिलवा लूंगा यहाँ पर ही, है ना। अब अब ऐसा कुछ नहीं है, कहीं सोचो, है ना, है ना। अगर मन में तुम्हारे कुछ आ रहा हो कि नहीं यार हमें सर को कपड़े देने, कॉप्स के कपड़े देने, दे देना भाई साहब। यहाँ देखो आप, ये क्या आपका सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। अगर सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के द्वारा, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के द्वारा प्याचो क्या होगा आपका, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के द्वारा अगर पानी का मूवमेंट होता है, पानी का मूवमेंट हो रहा है आपका, तो प्याजो इस प्रोसेस को बोलते हैं ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस क्या है प्याचो, ऑस्मोसिस क्या होता है, ऑस्मोसिस क्या होगा, ऑस्मोसिस एक स्पेशल टाइप का डिफ्यूजन है जिसमें सॉल्वेंट मतलब पानी के मॉलिक्यूल कहाँ मूव करते हैं, अपनी अधिक मात्रा से कम मात्रा की तरफ मूव करते हैं। किस मेम्ब्रेन से होकर मूव करेंगे आपका, सेमी परमेबल। किस मेम्ब्रेन से होकर मूव करेंगे, सेमी परमेबल। याद रहेगा आपका, बहुत बढ़िया।
किस मेम्ब्रेन से होकर मूव करते हैं आपका? सेमी परमेबल। किस मेम्ब्रेन से होकर मूव करेंगे? सेमी परमेबल, ठीक है। यहाँ देखो आप, ऑस्मोसिस दो प्रकार का होता है प्याचो, दो प्रकार का, ठीक है। एक होगा एंडोऑस्मोसिस, एक होता है एक्सो, एक रिवर्स भी होता है लेकिन उसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ती है, पानी साफ करने में हम उसका इस्तेमाल करते हैं। एक होगा एंडोऑस्मोसिस। एंडोऑस्मोसिस का मतलब क्या होगा प्याचो? एंडोऑस्मोसिस का मतलब क्या होगा कि मान लीजिएगा आपने पानी के अंदर किसको डाल दिया, पानी के अंदर किसको डाल दिया प्याचो? आपका किशमिश को डाल दिया, किशमिश। आपने पानी के अंदर किशमिश को डाल दिया, किसको डाल दिया? किशमिश को। तो किशमिश के अंदर पानी की मात्रा कम है प्याचो और बाहर पानी की मात्रा क्या है? ज्यादा है। तो पानी कहाँ मूव करेगा? पानी बाहर से अंदर की ओर मूव करेगा और धीरे धीरे क्या होगा? किशमिश फूल जाएगा। तो किशमिश का फूलना किसका एग्जाम्पल है? एंडोस्मोसिस। आपने क्या किया प्याचो? आपने क्या किया? आपने पढ़ा एक्सोस्मोसिस। क्या है आपका? एक्सोस्मोसिस। एक्सोस्मोसिस में क्या होगा? मान लो मेरे पास एक ग्रेप, एक अंगूर है, अंगूर है मेरे पास, है ना, मेरे पास क्या है आपका? अंगूर है, और अंगूर को मैंने डाल दिया शुगर सॉल्यूशन में, चाशनी में डाल दिया, शुगर सॉल्यूशन में डाल दिया, चाशनी, शुगर सॉल्यूशन, चाशनी में डाल दिया, शुगर सॉल्यूशन में डाल दिया। तो मैं देखता हूँ प्याचो की जो अंगूर होगा, जो अंगूर होगा, अंगूर के अंदर पानी ज्यादा है और बाहर पानी क्या है आपका? कम है। तो मैं देखूँगा अंदर से पानी कहाँ जाएगा? बाहर जाएगा, और अंगूर क्या होगा? सिकुड़ जाएगा। तो अंगूर का सिकुड़ना किसका एग्जाम्पल है? एक्सोस्मोसिस, ठीक है। तो प्याचो ये लिखा हुआ है एंडोस्मोसिस, एक्सोस्मोसिस के एग्जाम्पल कुछ लिखे हुए हैं, इसको देख लेना सारे के सारे बच्चे। अब मैं यहाँ पर प्याचो आपको रिवीजन करा रहा हूँ विटामिन का, तो जल्दी से आ जाए विटामिन का रिवीजन करें सारे के सारे बच्चे। विटामिन, तो प्याचो विटामिन से क्या हमें कोई एनर्जी मिलती है? कोई एनर्जी नहीं मिलती है। विटामिन कैसे कंपाउंड होते हैं? ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। एक साइंटिस्ट है सी फंक्स, जिन्होंने विटामिन नाम दिया। विटामिन दो प्रकार के होते हैं, वाटर सोल्यूबल, वाटर सोल्यूबल में कौन कौन आते हैं? बी एंड सी, और फैट सोल्यूबल में कौन आते हैं? के, डी, ई एंड के आते हैं। ये क्या होंगे आपका? Fat soluble. अब जो फैट सोल्यूबल विटामिन है, वाटर सोल्यूबल विटामिन, एक एक करके हम सबको पढ़ते हैं। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्या होगा? कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है। इसमें कौन कौन से विटामिन आते हैं? बी वन। बी वन का केमिकल नेम क्या होगा? थायमीन होता है। इसकी कमी कारण बेरी बेरी होती है। इसमें आपकी मसल्स वगैरह में पेन रहता है, पैरालिसिस भी पड़ सकता है। जो विटामिन बी टू होता है इसको बोलते हैं राइबोफ्लेविन, येलो विटामिन या ग्रोथ विटामिन भी कहते हैं। इसकी कमी के कारण आपको क्या हो सकता है? कैटरेक्ट हो सकता है, मोतियाबिंद, आपको फोटोफोबिया हो सकता है, प्रकाश में डर लगेगा, आपको चिलोसिस हो जाएगा, माउथ के कोने फट जाते हैं। फिर आता है विटामिन बी थ्री, जिसको बोलते हैं आपका क्या बोलते हैं आपका प्यार आपका निकोटिनिक एसिड, नियासिन या एंटी पेलेग्रा प्रिवेंटिंग विटामिन भी कहते हैं। इसकी कमी के कारण आपको पेलेग्रा बीमारी होती जाती है, जिसमें स्किन क्या होगी आपकी उतरने लग जाती है। इसके बाद आता है vitamin B five. Vitamin B five का केमिकल नेम क्या होगा प्यार पायरिडॉक्सिन होता है। और पायरिडॉक्सिन किसके लिए हेल्पफुल होता है प्यार पायरिडॉक्सिन, ठीक है, पायरिडॉक्सिन हेल्पफुल होता है आपकी मसल्स वगैरह के लिए ज्यादा ठीक रहता है पायरिडॉक्सिन। लेकिन इसकी कमी कारण आपको क्या हो सकता है प्यार ब्लैक टंग डिजीज हो सकती है पायरिडॉक्सिन, सॉरी पायरिडॉक्सिन नहीं होता है, पेंटोथेनिक एसिड होता है। विटामिन बी फाइव होता है pantothenic acid, vitamin B six होता है पायरिडॉक्सिन।
Vitamin B five pantothenic acid, इसकी कमी कारण आपको क्या हो सकता है? ब्लैक टंग डिजीज हो सकती है। विटामिन और बर्निंग हो सकती है पैरों में। विटामिन बी सिक्स क्या होगा? पायरिडॉक्सिन। बी सिक्स होता है पायरिडॉक्सिन, बी बी फाइव क्या होता है? Pantothenic acid. जो बी सिक्स होता है प्यार जो पायरिडॉक्सिन, इसकी कमी कारण क्या हो सकता है? हमें अनीमिया हो जाएगा, माइल्ड अनीमिया। इस ये प्रोटीन और आरबीसी के निर्माण में हेल्प करता है। विटामिन बी सेवन को बोलते हैं बायोटीन, बायोटीन को बोलते हैं आपका विटामिन एच या हेयर विटामिन भी कहते हैं। और इसकी कमी अगर आप हो जाती है तो आपको क्या होता है? फॉलिंग ऑफ हेयर होता है। विटामिन बी नाइन को क्या बोलते हैं? फॉलिक एसिड बोलते हैं। फॉलिक एसिड की कमी कारण आपको एक अनीमिया होता है जिसका नाम होता है megaloblastic anaemia. Vitamin B twelve को बोलते हैं साइनोकोबालामिन और इसमें कोबाल्ट मेटल पाई जाती है और अगर इसकी कमी होती है तो आपको हो जाता है पर्नीशियस अनीमिया। फिर आता है विटामिन सी। विटामिन सी का केमिकल नेम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। इसमें जो खट्टापन आता है आपका, खट्टापन आता है सिट्रस फ्रूट में, वो होता है सिट्रिक एसिड के कारण। विटामिन सी जो होता है प्यार वो किसमें पाया जाता है? सिट्रस फ्रूट में पाया जाता है। सबसे ज्यादा किसमें होगा? आंवला में। फिर किसमें होगा? कैप्सिकम और चिली में होता है। उससे कम किसमें होगा प्यार गुआवा में, फिर ऑरेंज में, फिर लेमन में होता है। विटामिन सी की कमी हो जाती है तो हमें एक बीमारी हो जाती है जिसका नाम होता है स्कर्वी, जिसमें आपके दांत लूज हो जाते हैं, आपके मसूड़ों से ब्लड आने लग जाता है, आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। याद रखेंगे जो विटामिन सी होता है वो हड्डियों के निर्माण के लिए, दांतों को हेल्दी बनाने के लिए आवश्यक होता है। विटामिन सी अब्सेंट होता है दूध में और प्यारे बच्चों नॉन वेज में अब्सेंट होता है। ये आपके घावों को बढ़ता है, बढ़ता है, तो इसलिए बोलते हैं इसको बाउंड हीलिंग विटामिन भी कहा जाता है विटामिन सी को। याद रखना जो विटामिन सी होगा इसको एंटीऑक्सीडेंट विटामिन भी कहा जाता है। अब आते हैं fat soluble vitamin. Fat soluble vitamin में सबसे पहला विटामिन होता है। अच्छा, विटामिन सी में एक बात और याद रखेंगे, ये हीट सेंसिटिव विटामिन होता है, गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। फिर हम पढ़ते हैं प्यार विटामिन ए को। विटामिन ए का केमिकल नेम क्या होगा आपका? रेटिनॉल होता है। इसको एंटी इन्फेक्शन विटामिन भी कहते हैं। याद रखेंगे प्यार विटामिन ए डब्ल्यूबीसी के निर्माण में हेल्प करता है, तो आपको आपकी इम्यूनिटी को बनाए रखने में हेल्प करता है। विटामिन ए आवश्यक होता है आपकी स्किन के लिए, आपकी आंखों के लिए। अगर इसकी कमी हो जाएगी तो आपकी स्किन, आपकी आंखों में बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। उनमें से एक बीमारी है आपकी नाइट ब्लाइंडनेस, दूसरी आपकी जीरोप्थैल्मिया, तीसरी आपकी केराटोमलेशिया। याद रखना जो विटामिन ए होता है वो गोल्डन राइस वगैरह में पाया जाता है। सबसे ज्यादा विटामिन ए कैरेट में पाया जाता है प्लांट्स में, और एनिमल्स के केस में कोड लीवर ऑयल के अंदर पाया जाता है। याद रखना जो विटामिन ए होता है वो आपके लीवर में स्टोर होता है, इसलिए लीवर हमेशा रिच सोर्स होता है किसका? विटामिन ए और विटामिन डी का रिच सोर्स होता है। इतनी बात समझ में आती है। विटामिन ए जो है प्याचो, विटामिन ए की कमी हो जाती है तो प्याचो आपकी रोड सेल्स काम नहीं कर पाती है। रोड सेल्स काम नहीं कर पाएंगे तो आपको रात को दिखाई नहीं देता है। इस बीमारी को बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस। क्या बोलते हैं आपका? नाइट ब्लाइंडनेस। इतनी बात हम समझते हैं। विटामिन डी, विटामिन डी का केमिकल नेम होता है आपका कैल्सीफेरोल। प्याचो इसको सनशाइन विटामिन भी कहते हैं, इसको एंटी रिकेट्स विटामिन भी कहते हैं। अगर इसकी कमी होती है तो आपकी हड्डियां मुड़ जाती हैं। विटामिन डी के निर्माण में कोलेस्ट्रॉल हेल्प करता है, इसलिए विटामिन डी हार्मोन की तरह बिहेव करती है। विटामिन डी आपके शरीर के अंदर सबसे जल्दी मात्रा में बनती है, सबसे तेजी के साथ बनने वाला विटामिन कौन सा होगा? Vitamin D. ये गर्म करने पर नष्ट नहीं होता है, जबकि विटामिन सी और विटामिन ए गर्म करने पर नष्ट हो जाते हैं। विटामिन डी आपकी इंटेस्टाइन से कैल्शियम और फास्फेट का एब्जॉर्प्शन कराता है, मतलब हड्डियों का निर्माण कराएगा। अगर इसकी कमी हो जाएगी तो हड्डियां टेढ़ी हो जाती हैं।
बच्चों में ये बीमारी करता है प्याचो रिकेट्स और बड़ों में बीमारी करता है आपका ओस्टियोमलेशिया, आपकी हड्डियाँ सॉफ्ट हो जाती हैं। इसके बाद आता है विटामिन ई, इसको ब्यूटी विटामिन भी कहते हैं, इसको एंटी स्टेरिलिटी विटामिन भी कहते हैं, इसको फर्टिलिटी विटामिन भी कहते हैं, इसको इसको एंटी एजिंग विटामिन भी कहते हैं। ये जर्मिनेटेड सीड वगैरह में पाया जाता है, इसकी कमी के कारण आपको अटेक्सिया हो जाता है, हाथ ऐसे हिलने लग जाता है, इसकी कमी के कारण आपको स्टेरिलिटी हो जाती है। ये प्याचो वीट जर्म ऑयल में पाया जाता है, ये नट्स में पाया जाता है, ये वेजिटेबल ऑयल में पाया जाता है। याद रखना विटामिन ई क्या करता है, आपके शरीर के अंदर से फ्री रेडिकल्स को कम करके आपकी एजिंग को रोकता है। ये एंटीऑक्सीडेंट विटामिन भी होता है। अगर आप ज्यादा कहाँ रहेंगे, पॉल्यूटेंट एरिया में रहेंगे, आप ज्यादा स्मोकिंग करते हैं तो आपके अंदर फ्री रेडिकल्स बढ़ जाते हैं जो आपके अंदर बुढ़ापा लाते हैं, आपको कैंसर वगैरह कर सकते हैं। विटामिन के का केमिकल नेम होता है फाइलोक्विनोन, और ये जो विटामिन के होता है ये ब्लड क्लोटिंग फैक्टर एट होता है। ये आपके शरीर के अंदर प्रॉपर रूप से ब्लड को क्लोट कराने में हेल्प करता है। अगर इसकी कमी हो जाती है तो आपको हो जाता है आपका एंटी हीमोरेज, एंटी हीमोरेज एक बीमारी हो जाती है, सॉरी हीमोरेज एक बीमारी हो जाती है जिसमें प्रॉपर तरीके से ब्लड की क्लोटिंग नहीं होती है। क्योंकि हीमोरेज को रोकता है इसलिए विटामिन के का एक नाम और रखा जाता है एंटी हीमोरेज। ये आपको टमाटर में मिलेगा, ये आपको गोभी में मिलेगा, ये आपको पालक में मिलेगा, ये आपको बीन्स में मिलता है। कौन? विटामिन के। महत्वपूर्ण है सारे के सारे विटामिन। मैंने आपको सारे विटामिन करा दिए हैं, एक बार रिवाइज करा दिया है, मुश्किल से पांच से दस मिनट लगी होगी। अब आप बताएँ क्या आपको कैसा लगा, कैसा लगा सारे के सारे बच्चे? रिवीजन हो गया ना विटामिन का? एक बार अपने नोट्स में से पढ़ लेना जो भी आपने फाउंडेशन बैच में पढ़ा है। अगर मुझसे पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है बायोलॉजी, अगर नहीं पढ़ा है तो जिन टीचर से भी पढ़ा है उनके नोट्स को खोल कर देख लेना। इतना तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है विटामिन में। अब अगले चैप्टर का मैं आपको चैप्टर कराऊँगा, अगला चैप्टर होमवर्क में सेल बायोलॉजी। सेल बायोलॉजी जितना मैंने यहाँ पर पढ़ाया वो उससे आगे आपको याद करके लाना पड़ेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। आप अपना ख्याल रखें, टाइम की चिंता ना करें, पांच मिनट सात मिनट आगे भी जाता है तो चल जाएगा। इसी के साथ आपके अंदर उपस्थित नारायण को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। अपना ख्याल रखें और अपना, अपने मम्मी पापा का और अपने राज्य का नाम रोशन करें। Thank you very much.